गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सारे? अरे जय, एक पानी भिजवा दीजिएगा मुझे। गुड मॉर्निंग शिवम, कैसे हो? कौन कौन आ गए? फटाफट आ जाइए, जुड़ जाइए, शुरू करते हैं। क्या बात कर रहे थे हम पिछली क्लास में शिवम? मैं बिल्कुल मजे में। कहाँ पहुँची हमारी कहानी? गुड मॉर्निंग शिशु। ओके, पिछली क्लास में हम फंडामेंटल राइट्स डिस्कस कर रहे थे और अ, हमने क्या समझा था, एक शॉर्ट रिकैप ले लेते हैं। हमने समझा था कि part three of the constitution fundamental rights के बारे में बात करता है और हमने समझा था कि छह मौलिक अधिकार हमको हमारे संविधान ने दिए हैं। जब शुरुआत हुई थी तो सात थे, उनमें से एक संपत्ति का अधिकार निकाल दिया गया 1978 में चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अब वो हमारा कानूनी अधिकार है आर्टिकल 300 ए के तहत। तो छह मौलिक अधिकार हैं जिसमें से हमने समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और शोषण के विरुद्ध अधिकार, तीन अधिकार हमने डिस्कस कर लिए हैं आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 24 तक। ये इतनी बात हम पिछली क्लास में कर चुके हैं। इतनी बातें करने में, इतनी बातें समझने में कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है आप में से किसी को? पारिक, सुहास, सौरभ, सभी को गुड मॉर्निंग। सबका मौज बना रहे, मौज करते रहिए, सारे लोग खुश रहिए बिल्कुल। ओके, तो कहीं कोई डाउट तो नहीं किसी पॉइंट पे? कहीं कुछ क्वेश्चन आपने पढ़ा हो, कोई और बात जो आपको लगता हो हम डिस्कस नहीं कर पाए और आपको समझनी है? यस, ऑल सेट, सभी क्लियर है? ओके, चलिए, बहुत अच्छा।
चलिए तो फिर आगे कहानी शुरू करते हैं। अगला जो हमारा फंडामेंटल राइट है, right to freedom of religion, बहुत महत्वपूर्ण आर्टिकल है ये, बहुत महत्वपूर्ण राइट है और इसमें हमको जो बात करनी है आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक, ठीक है। ये आप देखिए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इसकी इंपॉर्टेंस है ही है, मतलब, अ, अ, यहाँ से जो क्वेश्चंस पूछे आते हैं वो अक्सर एग्जाम्पल में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं आपसे, लेकिन, अ, जो सबसे ज्यादा चीज है वैसे भी, मतलब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो जरूरी है वो तो है ही, आपको वैसे भी ये जानना चाहिए ये सारी चीजें क्या हैं। अब देखिए, अ, आर्टिकल 25 से लेके 8 तक हम बात करें, उसके पहले कुछ चीजें हैं। आप देखिए, why this religion thing is important, what do you think कि, अ, ये इतना जरूरी क्यों है कि इसको मौलिक अधिकार के रूप में दिया गया। ठीक है, रिलीजन के अपने, हमने अपनी पहली क्लास में समझा था, उसके अपने स्पिरिचुअल एस्पेक्ट हो सकते हैं, उसके अपने धार्मिक महत्व हो सकते हैं, आध्यात्मिक महत्व हो सकते हैं। What is political concern of religion, why this religion thing is mentioned in constitution, ठीक है, एज अ फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार के रूप में दिए जाने के पीछे क्या वजह है, तो ये बहुत जरूरी है कि आप इसको समझें। अब देखिए <clears throat> यहां, अ, जो इसका महत्व है कि रिलीजन हो सकता है कि आपकी बड़ी आस्था हो आपके धर्म में, आप नास्तिक भी हो सकते हैं, दोनों ही कंडीशन हो सकती है, लेकिन इन दोनों ही सिचुएशन में आप ये तो मानेंगे ना कि आपका रिलीजन आपकी आइडेंटिटी भी है, आपकी पहचान भी है। तो जैसे ही आप कहते हैं यस, तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑन हो जाता है। आप देखिए बड़ी महत्वपूर्ण चीज है, आज का जो समय है यहाँ एक क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी एक बहुत बड़ी चीज है। यहाँ ज्यादातर लोग देखिए कि आप, आप अपना ही एग्जाम्पल लीजिए, जब आप छोटे बच्चे रहे होंगे और आप अपने पेरेंट्स के साथ कहीं बाजार गए, कहीं कोई खिलौना पसंद आ गया, झूला झूलना है, और आपने जिद करनी शुरू कर दी, मतलब सड़क पे लेट लेट के जिद की, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता था कि पिताजी के पास पैसे हैं नहीं है, कर पाएंगे नहीं, आपको तो चाहिए तो चाहिए, तो वो इतनी जिद करते थे। लेकिन आज आज क्या हो गया, आज पिताजी से दस रुपए भी लेने हो तो आप सोचते होंगे यार वो अपने मन से ही दे देते तो अच्छा रहता। क्या बदल गया आप लोगों के बीच? वही पिता, वही बेटा, वही बच्चा, फिर क्या बदल गया? बदल ये गया कि आपके अंदर अपने होने का एहसास होने लगा है, एक सेंस ऑफ आइडेंटिटी क्रिएट हो गई, ठीक है, आपकी अपनी पहचान है। और आप गौर कीजिए कि आपको हर वो आदमी पसंद है जो आपकी आइडेंटिटी में इससे छेड़छाड़ नहीं करता, आप जैसे हैं उसको वैसे ही एक्सेप्ट करता है। जैसे आपकी दादी माँ, नानी माँ, माँ, ये आप में आप टेढ़ा है पर मेरा है, जैसे हैं वैसे एक्सेप्ट करते हैं, वो आप में चेंजेस नहीं चाहते। इसके अपोजिट हर वो रिश्ते, चाहे वो बाप बेटों का हो, हस्बैंड वाइफ का हो, भाइयों का हो, दोस्तों का हो, कोई भी रिश्ता, अगर जैसे ही दूसरे की आइडेंटिटी को ऑनर नहीं किया, उस रिश्ते में खटास पड़नी शुरू हो जाती है। तो ये आइडेंटिटी का, का बड़ा महत्व है। और चूंकि रिलीजन हमारी आइडेंटिटी भी है, आप एक पर्टिकुलर रिलीजन में पैदा हुए हैं, आप भले ही पूजा पाठ नहीं करते, मान लीजिए आप हिंदू हैं, आप वो चार मुसलमान लड़के कहें सारे हिंदू चोर होते, बुरा लगने लगेगा आपको। ऐसे ही, अ, कोई ब-, लड़का है मुस्लिम है, नमाज नहीं पढ़ता, कुछ नहीं करता, वो भी नास्तिक है, लेकिन उसको चार हिंदू कुछ अनाप शनाप है, उसको भी बुरा लगेगा। क्योंकि आप भले कहिए अरे भाई तुझे नहीं कह रहा, मैं हिंदू कह रहा हूं, मैं मुस्लिम्स को कह रहा हूं, तो आप उससे जुड़े हुए हो, आपको लगेगा नहीं साहब I am Hindu, I am Muslim, आप उसको पर्सनली देखोगे। तो चूंकि रिलीजन हमारी आइडेंटिटी भी है, तो न केवल उसकी सुरक्षा होनी चाहिए बल्कि डेवलपमेंट की भी पॉसिबिलिटीज होनी चाहिए। इन्हीं सारी चीजों को ध्यान में रखकर संविधान का आर्टिकल 25 से 28 तक बात करता है। तो ये क्या बात करता है, समझते हैं एक एक करके। ओके रितिका गुड मॉर्निंग। शिवम कह रहे हैं मेरा एक क्वेश्चन है, क्या आप, क्या क्वेश्चन है शिवम आपके? पूछिए, पूछ लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं। ये आर्टिकल्स क्या कहते हैं, प्रश्न पूछ लीजिए। यस, आपके क्वेश्चंस क्या हैं? मेरे ख्याल से मेरे पूछने के बाद आप तक आवाज पहुंचने तक थोड़ा सा वक्त लगता है। आ, क्या धर्म कन्वर्जन कॉन्स्टिट्यूशनल, कॉन्स्टिट्यूशन में है? अभी बात करते हैं, ये आर्टिकल एक बार समझ लेते हैं, फिर आपको ये सारी चीजें समझ में आ जाएगी, अ, शिवम। अब आइए समझते हैं एक एक करके कि ये कहते क्या है। सबसे पहले आर्टिकल 25, आर्टिकल 25 ये तीन बातें कहता है। आपके कॉन्स्टिट्यूशन में ये एक ही सेंटेंस में लिखा हुआ है, लेकिन आप इसको पॉइंट्स में लिख लीजिए, आपको याद करने में बहुत आसानी होगी। तो आ, सबसे पहले क्या कहता है, लिख लीजिए, फ्रीडम टू चूज रिलीजन, धर्म चुनने की आजादी। फ्रीडम टू चूज रिलीजन, धर्म चुनने की आजादी। फ्रीडम टू चूज रिलीजन, धर्म चुनने की आजादी। दूसरा, freedom to act according to religion, धर्म के अनुसार आचरण करने की आजादी। Freedom to act according to religion, धर्म के अनुसार आचरण करने की आजादी, धर्म के अनुसार आचरण करने की आजादी। और तीसरा, धर्म के अनुसार आचरण करने की आजादी। और तीसरा, freedom to propagate of religion, धर्म के प्रचार प्रसार की आजादी। Freedom of propagation of religion, धर्म के प्रचार प्रसार की आजादी। अब ये तीन आजादी है जो अकेला आर्टिकल 25 आपको देता है। एक एक करके समझ लेते हैं कि ये क्या कहता है। आर्टिकल 25 का जो पहला पार्ट है कि everybody has a freedom to choose their religion. अब देखिए, आपको अपना धर्म चुनने का अधिकार है। आप एक पर्टिकुलर रिलीजन में पैदा होते हैं, एक सर्टेन एज के बाद जब आप दूसरे रिलीजन के साथ इंटरेक्ट करते हैं और अगर आपको ये रियलाइज होता है यार कि thank God मैं इस वाले रिलीजन में पैदा हुआ, यहाँ तो ह्यूज अपॉर्चुनिटी है फॉर डेवलपमेंट, तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आर्टिकल 25 आपको ये प्रॉमिस करता है कि आपसे आपका रिलीजन कोई नहीं बदलवा सकता, कोई मतलब कोई सरकार भी नहीं। तो अगर आप अपने धर्म में सेटिस्फाइड हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, तो आप अपने धर्म में बने रह सकते हैं, कोई भी आपको आपका धर्म जबरदस्ती चेंज नहीं करा सकता। अच्छा, इसके अपोजिट आपको लगता है कि नहीं यार, काश मैं उस दूसरे वाले धर्म में पैदा हुआ होता, वहाँ ह्यूज अपॉर्चुनिटी थी फॉर डेवलपमेंट। तो यही आर्टिकल 25 आपको ये प्रॉमिस करता है कि आपसे आपका धर्म, मतलब आपको दूसरा धर्म चुन, चुनने के लिए कोई रोक भी नहीं सकता। You are very much free to have your own religion, you decide which religion is good for you. ये आप तय कीजिए कि आपके लिए कौन सा रिलीजन अच्छा है। कॉन्स्टिट्यूशन का कंसर्न ये है कि बीइंग अ सिटीजन आपकी डेवलपमेंट हो जाए, वो हिंदू होके हो रही कि मुसलमान होके, वो you decide. Constitution का इसमें ऐतराज नहीं है। इनफैक्ट वो आपको फ्रीडम देता है कि you decide which religion is good for you. तो आपसे ना तो कोई जबरदस्ती आपका रिलीजन चेंज करा सकता है और ना ही आपको दूसरा धर्म स्वीकार अगर आप करना चाहते हैं तो वो करने से कोई रोक सकता है। आर्टिकल 25 के तहत ये हर नागरिक का मौलिक अधिकार है कि वो अपना धर्म स्वयं चुने। पहली बात तो ये कहता है। दूसरी बात कहता है कि केवल धर्म चुनने की बात नहीं है, वो अपने धर्म के अनुसार आचरण भी कर सकता है। Every citizen of this country have a freedom to act according to their religion. आप अपने रिलीजन के अनुसार आचरण भी कर सकते हैं। आप किसी को शेव बढ़ा के रखने नहीं रोक, कोई त्रिपुंड लगा के चल रहा है नहीं रोक सकता है, कोई जाली वाली टोपी पहन रहा है, कोई बुर्का पहन रहा है, आप रोक नहीं सकते। Every citizen of this country has a right to act according to their religion. अपने धर्म के अनुसार आचरण कर सकते हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया है कि सिखों को कृपाण लेकर चलने का अधिकार क्या उनका फंडामेंटल राइट है? ऑफ कोर्स यस, वो अपने साथ सोर्ड कैरी करते हैं, तलवार लेकर चलते हैं। क्यों? क्योंकि उनका रिलीजन उनको ऐसा करने के लिए कहता है। Every citizen of this country, ठीक है, सभी लोगों को यह अधिकार है कि वो अपने धर्म के अनुसार आचरण करे, ठीक है, उसको कोई रोक भी नहीं सकता। अच्छा, यहां तक की बात तो ठीक है, ये जो तीसरा वाला पॉइंट है कि freedom of propagation of religion, ये इससे पंगे नहीं बढ़ जाएंगे? प्रचार प्रसार करने की आजादी, हर धर्म के लोग, वैसे इतना तनाव है देखिए हमारे बीच में। अब देखिए आप में से ज्यादातर लोग हिंदू हैं, अभी यहाँ कोई मौलवी साहब आ जाएं और वो कहें जन्नत नसीब तो केवल मुसलमान को होगी, तो आप लोग हाँ या ऐसे ही कुछ भी। यहाँ भी कोई पंडित जी आ जाए वो कहें कल्याण तो केवल हिंदू का संभव है, आप में से जो गैर हिंदू होगा वो हाँ ऐसे कुछ भी। आप देखिए अगला अपनी तारीफ कर रहा था, दूसरे के धर्म की बुराई तो नहीं कर रहा था, अपनी तारीफ कर रहा था, लेकिन दूसरे को सुन के बुरा लगता है। तो जहां माहौल इस तरीके का है वहां कॉन्स्टिट्यूशन आपको फंडामेंटल राइट देता है कि you are free to propagate your religion, प्रचार प्रसार करने की आजादी है आपको। इससे तनाव बढ़ नहीं जाएगा, इससे दिक्कत बढ़ नहीं जाएगी, ठीक है। सभी लोग प्रचार प्रसार करने की आजादी होगी। सोचिए सारे धर्मों के पोस्टर्स बैनर्स लगे हों, लड़के सड़क पे लिफलेट बांट रहे हो, ज्वाइन हिंदू धर्म, ज्वाइन मुस्लिम धर्म, डेमो ले लो डेमो, तो इससे तो दिक्कत बढ़ेगी। फिर भी this right is given to us as a fundamental right. Why this is so? ऐसा क्यों है? इसके पीछे क्या कारण है? यहां आ, आ, मैं एक बार अभी आपके कुछ क्वेश्चन है मैं आपको क्लियर करता हूं, एक बार ये एक पॉइंट समझ लीजिए, आ, फिर आता हूं आकांक्षा आपके भी क्वेश्चन पे और आ, चतुर आपके भी क्वेश्चंस पे मैं आता हूं। एक बार ये समझ लीजिए ये आर्टिकल्स क्या, आर्टिकल क्या कह रहा है 25, फिर हम आपके क्वेश्चन पे भी बात करते हैं। तो पहली चीज तो वो कहता है कि साहब आपको धर्म चुनने की आजादी है, दूसरा you are free to act according to religion, आप अपने धर्म के अनुसार आचरण कर सकते हैं, आपका धर्म आपको जो करने के लिए कहता है you are free to do that. और तीसरा कहता है you are free to propagate your religion, आप प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं। तो प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं, प्रचार प्रसार कर सकते हैं, इसका मतलब क्या है, ये अधिकार क्यों दिया आपको, ठीक है।
ये अधिकार क्यों दिया आपको? उसके लिए कारण केवल इतना है कि आप देखिए, हम जानते ही नहीं अपने रिलीजन के बारे में, अपने रिलीजन, हम दूसरे के रिलीजन के बारे में नहीं जानते, अपने ही रिलीजन के बारे में नहीं जानते। तो जब हम जानते ही नहीं है चीजों को तो फिर आ, दिक्कत होती है हमको चीजों को समझने में, एक्सप्लेन करने में। हम मिस इंटरप्रेट करते हैं न केवल अपने रिलीजन को, दूसरे के रिलीजन को भी, और ये हमारे बीच एक तनाव का कारण बनता है। आप देखिए यहाँ ये बहुत जरूरी है कि हम जाने। जब आप जानना शुरू करते हैं, आप अपना ही एग्जाम्पल लीजिए, आप हिंदू हैं, हो सकता है आपका कोई बहुत अच्छा दोस्त मुस्लिम हो, तो दोनों की एक ही प्रॉब्लम है, भाई ये ट्रिग्नोमेट्री सॉल्व नहीं हो रही है, भाई इंग्लिश वोकैब याद नहीं हो रहा है, जीएस खून चूस रहा है, ठीक है। दोनों ही सोचते हैं यार नौकरी लग जाए, लाइफ सेट है, सब अपने परिवार के साथ शांति से खुशहाली के साथ रहना चाहते हैं। मौसम का असर सबके ऊपर एक जैसा ही होता है, हर चीज लगभग एक है, ठीक है, थोड़े बहुत रिचुअल्स का फर्क है तो क्या गर्दन काट दोगे आप उसकी? तो जब आप जानना शुरू करते हो कि ज्यादा फर्क नहीं है सभी चीजों में, आप सुबह से उठते हो तो रोजाना कितनी बार दिन में सोचते हो आप हिंदू हो कि मुसलमान हो, जब तक कोई बाहर से उंगली ना करे। तो हमारे पास वैसे ही जिंदगी की अपनी परेशानियां, हम उसमें ही उलझे हुए हैं। सुबह निकलते हुए ऑटो वाला भैया, ये पेपर वाला भैया, ये चाय वाला भैया, सब तो भैया है आपके, तो कहाँ हिंदू मुसलमान होने का मौका मिला आपको? तो यहाँ चूंकि अब हम जानते नहीं एक दूसरे के बारे में, तो वो मिस इंटरप्रिटेशन होनी शुरू हो जाती है। तो संविधान कहता भाई तो बताओ ना कि क्या कहता है तुम्हारा रिलीजन, आप अपने लोगों को बताओ, दूसरे लोगों को बताओ। तो जब हम ये जानना शुरू करते हैं कि लगभग सभी बातें एक जैसी हैं, तो हमारे बीच वो फ्रेटर्निटी वाला मोटिव क्लियर होता है, ठीक है। तो इसीलिए संविधान ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन, आप फ्रीडम ऑफ आर्टिकल 25 के तहत आपको धर्म के प्रचार प्रसार करने की भी आजादी देता है। क्लियर? अब आ जाइए आपके इसको सवाल पे ले लेते हैं। सबसे पहले आकांक्षा ने सवाल पूछा कि द वर्ड आचरण से क्या मतलब? आचरण से मतलब आकांक्षा की आपका रिलीजन जो करने के लिए, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा कि सिखों को कृपाण लेकर चलने का अधिकार क्या उनका फंडामेंटल राइट है, तो अपने साथ सोर्ड कैरी करते हैं, तलवार लेकर चलते हैं, क्यों? क्योंकि उनका रिलीजन उनको ऐसा करने के लिए कहता है। कोई बुर्का पहन के आ जाए कोई लड़की, तो वो उनका रिलीजन उनको ऐसा करने के लिए कहता है, हम नहीं रोक सकते। कोई त्रिपुंड लगा के आ जाए, कोई जाली वाली टोपी पहन के आ जाए, तो ये जो धर्म के अकॉर्डिंग जो आचरण है, ये करने की स्वतंत्रता संविधान देता है आर्टिकल 25 के माध्यम से, ठीक है। क्लियर है? अच्छा, यहां और क्या चतुर क्या पूछ रहे हैं? अच्छा, ये अधिकार किस एज में है? देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन इसके बारे में कुछ कहता नहीं चतुर की किस एज में आप ये डिसीजन ले सकते हैं। ये नागरिकों को दिया गया अधिकार है, मतलब नागरिकों के अलावा भी लोगों को है, लेकिन नागरिकों के लिए आप भारत के नागरिक हैं, आपको ये अधिकार है किसी भी एज में। लेकिन जनरली माना जाता है कि जब आप 18 वर्ष पूरी कर लेते हैं, बालिग हो जाते हैं, तो ये माना जाता है आपके पास सामाजिक समझ है। लेकिन 18 वर्ष का उल्लेख संविधान में नहीं है। एज क्या होगी इसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन कोई बात नहीं कहता। ये सभी नागरिकों को ये अधिकार है कि वो अपने अकॉर्डिंग रिलीजन चुन ले। हमारे यहाँ नागरिकों की कैटेगरी ये वयस्क हैं, ये अल्पवयस्क हैं। तो जब आप अल्पवयस्क होते हैं तो आपके जो भी गार्जियन होते हैं वो आपके बिहाफ पर डिसीजन लेते हैं। तो आ, उसकी एज होती है वयस्कता की, वो 18 वर्ष है हमारे देश में। तो ये, लेकिन फिर भी अगर आप ये पूछ रहे हैं कि क्या ये अधिकार कुछ एज मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में, नहीं, कोई एज मेंशन नहीं है। लेकिन जनरली इस बात का ख्याल रखा जाता है कि आपके, मतलब अगर आप अल्पवयस्क हैं तो आपके बिहाफ पे गार्जियन डिसीजन लेते हैं। क्लियर है? प्रोपगेशन क्लियर नहीं है, एक बार फिर से समझिए प्रोपगेशन क्या है। आप देखिए होता क्या है कि जैसे हमारा एक दूसरे के रिलीजन के बारे में बड़े सारे मिसकंसेप्शन है। आप देखिए सड़क के एक तरफ हिंदू कॉलोनी, सड़क के एक तरफ मुस्लिम कॉलोनी, ठीक है। अब सारे हिंदू एक तरफ, सारे मुसलमान एक तरफ, दोनों दो दुनिया है, ठीक है। सारे मिलके नहीं रहते, सारे हिंदू एक तरफ, सारे मुसलमान एक तरफ। अब हिंदू के यहाँ कोई रिश्तेदार आए, वो उसको छत पे लेके जाता है, कहता है इधर हमारे सारे हिंदू भाई रहते हैं, इधर सामने पाकिस्तान है, पाकिस्तान है वो, ठीक है। अभी पाकिस्तान कहते हैं हाँ हाँ पाकिस्तान है, तो लोगों के भारत माता की जय करने, खुद कह रहे हो पाकिस्तान है। तो अरे यार सर आप नहीं जानते, सारे मुसलमान होते ही ऐसे हैं, सबके सबका कट्टर मारते काटते रहते हैं, दया नाम की चीज नहीं। अच्छा आपको क्या लगता है वो आपके बारे में क्या सोचते हैं? सेम उनकी भी यही राय है कि साहब ये हिंदू अपने आप को बड़ा सीधा शरीफ कहते हैं, इनका कौन सा देवी देवता है जो बिना हथियारों के, एक दो को छोड़ दो सारे ही वेपनाइज हैं। आप देखिए, तो हम मिस इंटरप्रेट करते रहते हैं एक दूसरे को, एक परसेप्शन बना के चलते हैं एक दूसरे के बारे में। इससे हो क्या रहा है कि समाज में एक टकराव की स्थिति है और हम सब परेशान हैं इससे, हम सबको खतरा महसूस होता है। इसके अपोजिट ये तब होता है जब आप जानते ही नहीं, हम अपने ही बारे में नहीं जानते। तो चीजें क्या हो रही हैं कि संविधान कहता है फिर बताओ कि आपका रिलीजन क्या कहता है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए हिंदुओं में एक, आ, आ, एक प्रणाली है कि साहब आप सूर्य को अर्घ दीजिए। अब आप सब साइंस में पढ़ते हैं कि आ, सन के साथ बड़ी सारी रेज आती है, उसमें जो सबसे खतरनाक रेज होती है उसको अल्ट्रावायलेट रेज कहते हैं। वो हमारी ओजोन उसको रोक लेती है, लेकिन पिछले कई वर्षों से ओजोन पतली होने की वजह से, उसमें छेद होने की वजह से अल्ट्रावायलेट रेज पृथ्वी पर आ जाती, जो तमाम सारी समस्याएं, स्किन डिजीजेस, ग्लोबल वार्मिंग, ये सब पढ़ते हैं आप। लेकिन साथ में आप ये भी पढ़ते हैं कि साहब जब उगते हुए सूरज के साथ अल्ट्रावायलेट रेज बहुत बहुत कम आती तो हमारी ओजोन उसको हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्ट कर देती, यानी राइजिंग सन के समय अल्ट्रावायलेट रेज पृथ्वी पर नहीं पहुंचती। तो अगर उस राइजिंग सन को अगर आप एच टू ओ के साथ फिल्टर करके देखें, साफ पानी ले लें, दो ढाई लीटर का बर्तन लेकर, और उसको गिराएं और जो पानी की धार होती है उसमें से उगते हुए सूरज को देखें, तो रेज वो आपकी आंखों के माध्यम से आती है तो आपके न्यूरॉन्स एक्टिव हो जाते हैं। तो न्यूरॉन्स एक्टिव हो जाते हैं तो आपके 90% percent body parts active, kidneys, lungs, heart, सबको फायदा मिलता है, आपकी स्किन ग्लो बढ़ जाती है। तो अब ये सारी चीज, अच्छा हम क्या करते हैं, दस बजे सो के उठे, पूजा पर से छोटी वाली गिलास रहे, टोटी में पानी भरा, बालकनी में जाकर जय हो। फिर यही लोग बाद में कहते हैं actually I don't believe this kind of shit. तो आपको पता भी है आप क्या करके आओ, खुद ही नहीं पता है हमको। तो जब हम ये पता होता है कि साहब इन सब का क्या कारण है, तो फिर आप इसको बेहतर तरीके से इंटरप्रेट कर पाते हो, आपकी आस्था भी बढ़ती है, और क्योंकि अब आपको सही रीजन पता है। हर रिलीजन में कुछ न कुछ ऐसी बातें हैं, बहुत सारी भ्रांतियां हैं, अंधविश्वास है, उनकी बात नहीं हो रही है, लेकिन रिलीजन जो ओरिजिनल शेप में है वो वाकई बहुत अच्छी बातें बताता है, लगभग हर रिलीजन। तो इसलिए अच्छा हमारे साथ दिक्कत ये, हम वो जानते ही नहीं, हम उन भ्रांतियों को लेकर, हम उन मिसकंसेप्शंस को लेकर बात करते हैं। इससे क्या होता है कि हमारे बीच में टकराव पैदा होता है। तो संविधान का मोटिव क्या है, वो कहता है भाई तुम बताओ कि क्या कहता है रिलीजन, आप अपने लोगों को बताओ, दूसरे लोगों को बताओ, तब जब आपके सामने क्लैरिटी आती है तो फिर आपके बीच वो फ्रेटर्निटी वाला मोटिव पूरा होता है। मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया कि अगर आप हिंदू हैं, आपका दोस्त मुस्लिम है, तो दोनों एक साथ ही आप देखते हो हर चीज एक जैसी ही है, आप भी जैसा सोचते हो आपका दोस्त भी वैसा ही सोचता है, ठीक है, कोई खास डिफरेंसेस नहीं है, कुछ नाम का है, कुछ रिचुअल्स का फर्क है, तो ये कोई वजह तो नहीं होती ना किसी की गर्दन काटने के लिए। तो आप इसको बेहतर जब ये जानना शुरू करते हो तो समझ में आता है कि नहीं साहब, हम जितनी बातें सुनते सब लोग ऐसे नहीं। अब आपसे कोई कहेगा सारे मुस्लिम ऐसे, तो नहीं सारे नहीं, एक परिवार को तो मैं ही जानता हूँ, ठीक है। उससे कहेगा सारे हिंदू ऐसे, वो भी कहेगा नहीं यार सारे नहीं, एक परिवार को तो मैं ही जानता हूँ। तो जब जानोगे तब तो समझ में आएगा ना डिफरेंसेस नहीं है, हम जानते ही नहीं। तो इस जानने के लिए संविधान आपको मौलिक अधिकार देता है कि आप अपने धर्म का प्रचार प्रसार करें, अपने लोगों को बताएं, दूसरे लोगों को बताएं, ताकि हम ज्यादा से ज्यादा चीजों को जान पाए। क्लियर है? और कहीं कोई डाउट तो नहीं किसी का? आगे बढ़े। ओके, यस, और कहीं किसी का कोई प्रश्न, कोई डाउट?
ओके, चलिए अब आते हैं दूसरे आर्टिकल पर, आर्टिकल 26। देखिए बहुत सारे लोग लाइव हैं, आ, मैं चाहूँगा कि सभी लोग पार्टिसिपेट करें। आप में से दो चार स्टूडेंट हैं जो बड़ा एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, तो इसको आ, आप सभी लोग पार्टिसिपेट कीजिए ताकि आपकी इन्वॉल्वमेंट से चीजें ज्यादा समझ में आ जाती हैं। कहीं किसी तरीके का डाउट है तो जरूर पूछ लीजिए। ओके, इन, इन ऑनलाइन क्लासेस को बिल्कुल ऑफलाइन का फील दे दीजिए कि बिल्कुल हम आप आमने सामने हैं, तो आपके कहीं कोई डाउट हो जरूर उस पर बात कर लीजिए। कॉन्स्टिट्यूशन बिल्कुल ऐतराज नहीं करता आकांक्षा, आप किसी दूसरे धर्म में शादी कर सकते हैं, आ जा सकते हैं, दोस्ती रख सकते हैं। संविधान को इन बातों से कोई ऐतराज नहीं है। वो आपके सोशल एस्पेक्ट है, वो बड़े आपके पर्सनल एस्पेक्ट हैं। अगर आप पूछ रहे हैं ये इलीगल है, लीगल है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आपके चारों तरफ ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं कि लोग दूसरे धर्म में शादियाँ कर रहे हैं। संविधान बिल्कुल ऐतराज नहीं, संविधान सभी लोगों को नागरिक के रूप में देखता है। वो तो हम आप हैं जो एक दूसरे को हिंदू मुसलमान के रूप में पहचानते हैं, संविधान नागरिक के रूप में देखता है, तो संविधान को बिल्कुल ऐतराज नहीं है। और वैसे भी we the people of India की बात करता है कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें रिलीजन की तो बात ही नहीं है। क्लियर है? चलिए अगला आर्टिकल 26। आर्टिकल 26 क्या कहता है आप देखिए। आर्टिकल 26 कहता है, लिख लीजिए, freedom to manage religious affairs. Freedom to manage religious affairs, धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता, धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता, freedom to manage religious affairs, freedom to manage religious affairs. Okay okay, thank you Anjali. ठीक है, अब इसका मतलब क्या है freedom to manage religious affairs? अब देखिए <clears throat> कोई भी धर्म है उसमें जो भी काम किए जाते हैं, चाहे आप पानी पिलवाइए, खाना खिलवाइए, कंबल बांटिए, कुछ भी, ये जो सारे काम किए जाते हैं ये सब पुण्य कमाने के लिए किए जाते हैं। तो भले ही आप अपनी कम्युनिटी के लोगों को खाना खिलाइए, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन इसको कैसे देखता है कि नागरिकों को खाना मिल रहा है, नागरिकों को पानी मिल रहा है, नागरिकों को फैसिलिटेशंस मिल रहा है। तो कॉन्स्टिट्यूशन सभी नागरिकों को अधिकार देता है, very good, you are free to do all these things. आप ये सब करने के लिए स्वतंत्र हो, आप अपने धर्म के अनुसार जो भी आप जो भी मैनेज करना चाहते हो, जो भी रिलीजियस एस्पेक्ट्स हैं, you are free to manage them. आप उसको करने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र हो। आप देखिए लोग सड़कों पे टेंट लगा के वो पूरी सब्जियां खिलवाते हैं, कभी कोई फूड इंस्पेक्टर आके कहता है लाइसेंस दिखाओ, नहीं, कई बार तो पुलिस मदद कर देती है लाइन वाइन लगवाने में। तो ये सब करने की आजादी संविधान आपको देता है। यही नहीं, आप अपने रिलीजन के अकॉर्डिंग प्रॉपर्टी खरीद सकते हो, आप जमीन खरीद सकते हो, उस पर कंस्ट्रक्शन, मंदिर मस्जिद बनवा लो, धर्मशालाएं बनवा लो, हॉस्पिटल्स बनवा लो, स्कूल कॉलेजेस। आप देखिए Jamia Millia Islamia, Stephen's college, Khalsa college, Hindu विश्वविद्यालय, ये सब धर्म के नाम पर बने हुए इंस्टीट्यूशंस हैं। कॉन्स्टिट्यूशन कहीं कोई ऐतराज नहीं करता, इनफैक्ट वो अधिकार देता है, you are free to do all these things. ये सब करने की आजादी है आपको, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं नागरिकों का ही भला हो रहा है। हॉस्पिटल्स हैं, बीमारों का इलाज होगा, स्कूल कॉलेजेस हैं, लोग पढ़ेंगे पढ़ाएंगे, तो ये सारे से कहीं ना कहीं एक मेजॉरिटी का, बहुत सारे लोगों का लाभ हो रहा है। इसलिए संविधान ये सारे इंस्टीट्यूशंस खोलने की, प्रॉपर्टी खरीदने की, आपको अपने धर्म के जो रिलीजियस मैटर्स हैं उनको मैनेज करने की आजादी आपको देता है। ठीक है, हाँ, इस पे ध्यान केवल इतना रखना है कि अगर इन ऑर्गेनाइजेशंस में, अगर आपके किसी भी एफर्ट्स में सरकार का फंड इन्वॉल्व है, तो इससे मिलने वाला बेनिफिट सभी को मिलेगा। ठीक है, तो मिलने वाला बेनिफिट सभी को मिलना चाहिए, सभी को मिलेगा इससे मिलने वाला बेनिफिट। आप ये नहीं कह सकते सरकार से फंड लेके कि साहब हम इसका फायदा एक ही समुदाय को देंगे। हाँ, आप अपनी कम्युनिटी के लिए कुछ सीटें रिजर्व कर सकते हो, it's okay, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि सरकार से फंड लिया है और फायदा केवल एक समुदाय को मिले। जामिया मिल्लिया में आप सभी लोग, सभी धर्मों के लोग पढ़ेंगे, हिंदू विश्वविद्यालय में सभी धर्मों के लोग पढ़ेंगे पढ़ाएंगे, यहाँ कहीं कोई दिक्कत यहाँ नहीं होगी। कुछ सीटें जरूर रिजर्व कर सकते हैं, कुछ अपने इंटरनल रूल्स बना सकते हैं, लेकिन ये नहीं कह सकते कि साहब फायदा एक ही समुदाय को मिले। क्लियर है इतनी बात? आगे बढ़े। यहां ये बात समझने में कोई डाउट तो नहीं? पॉलिटिक्स एक अलग चीज है आकांक्षा, वो बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हम आप समझते नहीं, इसलिए जो पॉलिटिशियंस हैं वो इनका फायदा उठाते हैं हमारी नासमझी का। कॉन्स्टिट्यूशन बिल्कुल इस तरीके की बातें नहीं कहता। बहुत सारे क्वेश्चंस आ गए यहाँ, आप लोग इमोशनल हो जाते हैं। एक मिनट मैं जरा आपके क्वेश्चंस देख लूं, वो सारे ऊपर चले गए।
आकांक्षा, बड़ी सारी नाराजगी है आपकी। आप देखिए, कोई पॉलिटिशियन क्या करता है वो एक अलग चीज है। सवाल ये जो फंड वो देते हैं वो कहाँ से, किस फंड, क्या गवर्नमेंट फंड है? क्योंकि गवर्नमेंट जब भी फंड, मैं सरकार के साथ काम करता हूं, मुझे मालूम है कि सरकार फंड वो रिलीज उसी पे रिलीज करेगी जहां से, जहां जो फंड एलोकेट होता है, अदरवाइज गवर्नमेंट फंड नहीं देती है। हाँ, पार्टी फंड, तमाम सारे और फंड निकाल के दे देती है, तो वो एक डिस्कशन का विषय है। तो वो सारी चीजें क्या है नहीं है, वो पॉलिटिक्स एक अलग मुद्दा है। लेकिन आप अगर संविधान की बात कर रहे हैं तो संविधान कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं करता। हम लोगों को भी अपनी समझ बढ़ाने की जरूरत है। ये आ, हम ट्रैप में आ जाते हैं तमाम सारे लोगों के। आप देखिए यहाँ साथ में ही डेवलप, एक कलेक्टिव डेवलपमेंट ही असल डेवलपमेंट है। आपका सिलेक्शन हो जाए, आप तो नगाड़ा बजवाएंगे अपने घर के आगे कि मैं तो साला, मैं तो साहब बन गया। लेकिन आप नगाड़ा बजवाएं, मान लीजिए आपके पड़ोस में किसी की डेथ हो गई है, तो क्या आप सेलिब्रेट कर पाएंगे? नहीं। तो आपके सेलिब्रेट करने के लिए उतनी ही जरूरी चीज है कि आपके पड़ोस में कोई गम ही ना हो कम से कम, ठीक है, तो ही आप सेलिब्रेट कर पाएंगे। इस बात को समझना थोड़ा जरूरी है। बहुत सारी घटनाएं हैं आकांक्षा, आप जो कह रही हैं वो बिल्कुल सही है, ठीक है, ऐसी घटनाएं आती हैं, होती हैं, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, लेकिन हमको अपनी समझ तो बढ़ानी पड़ेगी ना। और संविधान, जब हम बात संविधान की कर रहे हैं तो संविधान लोगों को नागरिक के नजरिए से देखता है, ठीक है, कि सभी लोग नागरिक हैं। रिलीजन मैंने बताया, रिलीजन हमेशा पर्सनल कंसर्न होता है, जब आप उसको समूह में एक्सप्रेस करते हैं तो वो संप्रदाय कहलाता है, ठीक है। धर्म हमेशा व्यक्तिगत होता है, तो वो एक अलग एस्पेक्ट है। जो घटनाएं हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस, तमाम सारे और धर्म के लोगों की वजह से वो जो दिक्कत पैदा करती हैं, वो सारी ना समझी, हमें आपको उसको खुले तौर पर समझने की जरूरत है। <clears throat> मेरे ख्याल से क्लियर होगा आकांक्षा आपको चीजें। पॉलिटिक्स बिल्कुल होनी चाहिए संविधान की, यही तो चैलेंजेस है। देखिए एक चीज मैं आपको बताऊं, मैंने पहले भी ये आपसे डिस्कस किया है, बहुत ध्यान से इस बात को समझना चाहिए। दो चीजें हैं कि what should be done, क्या होना चाहिए, और what is going on, क्या हो रहा है। ये जो गैप है यही तो प्रॉब्लम है।
ठीक है, जैसा होना चाहिए वैसा नहीं हो रहा है, यही तो दिक्कत है। आप अपने रोजमर्रा की जिंदगी में तमाम सारी मीडियम इंफॉर्मेशन से आप इससे अवेयर होते हैं कि what is going on, but if you are not aware with this, आपको कभी प्रॉब्लम का भी पता नहीं चल पाएगा। ज्यादातर लोग हमारे देश में unfortunately even they are not aware with the what the problem is, समस्या क्या है उससे सीधे परिचित नहीं है। आप तो पढ़े लिखे लोग सो कॉल्ड, तो यहाँ पढ़े लिखे लोग हैं, आपसे पूछे देश की क्या समस्या है तो एग्जैक्टली बता पाना बड़ा मुश्किल है। आप बड़ी करप्शन और इन सब चीजों को नाम लेते हैं, वो सब लक्षण है। समस्या क्या है we are not aware with. तो ऐसे में हम what is going on इससे परिचित हैं। तो जो लोग केवल ये जानते ये नहीं, वो हमेशा प्रॉब्लम ओरिएंटेड बात करते हैं, साहब इस देश में तो ऐसे ही होता है, यही तरीका, यही होगा, कुछ नहीं हो सकता इस देश का। लेकिन जब आप ये जानना शुरू करते हैं तो आपकी बातें सोल्यूशन ओरिएंटेड होती हैं। तो हम क्लासेस में ये डिस्कस कर रहे हैं कि what should be done, क्या होना चाहिए। ठीक है, जाहिर सी बात है आप जो बातें कर रही हैं तमाम सारे और बात भी, बहुत सारी चीजें मैं आपको आगे बताऊंगा, आपको लगेगा साहब ऐसा होता तो नहीं है। हाँ, यही तो समस्या है, जैसा होना चाहिए वैसा ही हो जाता तो फिर समस्या क्या रहती। तो ये थोड़ी सी एक चीज है जो समझनी चाहिए हमको। आपको ऑफिसर बन के इन्हीं प्रॉब्लम्स पे काम करना है, तो प्रॉब्लम्स पे आप काम कब करेंगे? जब आप ये दोनों जानेंगे। तो आप अभी इन बातों से अवेयर हैं, अब हमको ये भी सीखनी। तो एक बार क्लासेस में आपको समझ लीजिए कि what should be done, हम यहाँ यही बात कर रहे हैं अभी। ओके, चलिए, इश्यूज तो खैर बहुत सारे हैं, डिस्कस होते रहेंगे, बहुत वक्त लगेगा। हम अभी बात कर रहे हैं कि आपके संविधान के ये अनुच्छेद क्या कह रहे हैं, ताकि यहां से पूछे जाने वाले प्रश्न में आपसे गलती ना हो। चलिए, देखिए आपके कुछ और इश्यूज होंगे, हम हमारा लास्ट का टेन मिनट आपके क्वेश्चंस के लिए ही होता है, उस पर डिस्कस करेंगे। एक बार टॉपिक पहले डिस्कस कर लें ताकि ये ना रह जाए। अब आ जाइए next article 27। Okay, thank you Ved. Shivam, आपकी क्लास में ऑफलाइन वाला ही फील आता है। चलिए, thank you Shivam ji. Selection होगा जरूर मिलिए, बहुत अच्छा लगेगा मुझे जब आप लोग सेलेक्ट होके आएंगे। चलिए अगले आर्टिकल 27 की बात करते हैं। छोटा सा, छोटी सी बात कहता है ये, लिख लीजिए। आर्टिकल 27 कहता है freedom to payment of religious taxes, freedom to payment of religious taxes, धार्मिक प्रार्थनाओं, धार्मिक करों के भुगतान से मुक्ति, धार्मिक करों के भुगतान से मुक्ति, freedom to Payment of religious taxes, धार्मिक करों के भुगतान से मुक्ति। अब ये क्या है? अब देखिए, आप हिस्ट्री में पढ़ते हैं तमाम सारे मेडिवल पीरियड में आप पढ़ते हैं तमाम सारे मुस्लिम एम्परर्स थे जो जजिया टैक्स इंपोज करते थे। तो जजिया लगाते थे। जजिया एक नॉन मुस्लिम्स पे लगाए जाने वाला एक रिलीजियस टैक्स हुआ करता था जो नॉन मुस्लिम्स पे लगाया जाता था। तो अभी आर्टिकल 27 क्या कहता है कि इस तरीके का कहीं कोई टैक्स नहीं लगा सकता, ना ही कोई रिलीजियस कम्युनिटी लगा सकती और सरकार तो बिल्कुल ही नहीं लगा सकती। ऐसा कोई टैक्स नहीं लगा सकते जो किसी एक कम्युनिटी की ही बेहतरी के लिए काम करे। तो इस तरीके का कहीं कोई टैक्स सरकार नहीं लगा सकती, ना ही कोई धार्मिक समुदाय लगा सकता है। लेकिन दिक्कत क्या है, आप देखिए कि जो रिलीजियस मैटर्स हैं वो बड़े सेंसिटिव मैटर्स हैं। जैसे ही आप धर्म के बारे में बात करना शुरू करते हैं तो कई सारे लोगों की भावनाएँ आहत हो जाती हैं। कई बार तो वो लोग पूरी बात भी नहीं सुनते और झगड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ऐसे में बड़ी दिक्कत होती है। तो रिलीजियस मैटर्स पे की चार चीजों पे रोक लगा पाना ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर धर्म में लिखी हुई चीजों पे रोक लगाएँगे तो कई सालों को लगता है साहब हमारे धर्म के साथ खिलवाड़ हो रहा है। तो व्यवहारिक रूप से इस पर रोक लगाया जा पाना is not possible. तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन क्या करता है, कॉन्स्टिट्यूशन जनता को मौलिक अधिकार दे देता है कि you are free to pay और not to पे। हम अगर किसी को टैक्स लगाने से नहीं रोक सकते तो कम से कम हम जनता को अधिकार दे दें कि भाई आप स्वतंत्र हो टैक्स पे करने के लिए भी और ना करने के लिए भी। मतलब आपकी आस्था है तो पे कर दो, नहीं करना है तो मत करो। You are very much free to pay और not to पे। आप देखिए, जैसे आप में से कोई मुस्लिम होगा तो जानता होगा या पढ़ा होगा आप सभी ने, मुसलमानों में एक टैक्स होता है ज़कात। वो ज़कात क्या होता है कि हर मुस्लिम को अपने धर्म के नाम पर अपनी आय का कुछ सर्टेन पार्ट धर्म के नाम पर देना होता है। अब आर्टिकल 27 क्या कहता है? आर्टिकल 27 कहता है कि आपकी आस्था है तो दे दो, लेकिन नहीं देना है तो मत दो। मौलवी साहब आपको डरा धमका सकते हैं कि अल्लाह का कहर नाजिर होगा तुम्हारे ऊपर कम वक्त, मुकदमा नहीं कर सकते आपके ऊपर। आप अपनी सारी प्रॉपर्टी बेच के जाके किसी मंदिर में दान कराओ, आपकी मर्जी, आपकी प्रॉपर्टी है। लेकिन अगर दान पात्र में बिना कुछ डाले चले आओगे तो पंडित जी पकड़ के बिठा लेंगे आपको। वो आपको डरा धमका सकते हैं कि वो ये दोष लगेगा, वो पाप लगेगा, वो सब ठीक है, मुकदमा नहीं कर सकते आपके ऊपर। तो you are very much free to pay और not to पे। आप पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं किसी भी धार्मिक कर को देने के लिए भी या नहीं भी देने के लिए। Is that clear? इसमें कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है? अच्छा, यहाँ एक चीज का ध्यान रखना है कि आर्टिकल 27 टैक्स देने को मना करता है, फीस देने को नहीं। बी केयरफुल, ये कहता है टैक्स देने को मना करता है, फीस नहीं। तो क्या डिफरेंस क्या है टैक्स और फीस में? What is tax by the way? What is tax? Tell me, what is tax?
देखिए, मैंने आपसे प्रॉमिस किया पहली क्लास में आपसे कभी कोई टफ सवाल नहीं पूछूँगा। What is tax? Yes, come on, your answers फटाफट। टैक्स क्या होता है? यस, वेलफेयर के लिए पैसे देना अंजलि कह रही हैं। अ, आकांक्षा, आपके कई सारे सवाल है वो ऊपर चले गए, अ, कई सारे, अ, कमेंट्स में। Compulsory payment made by the citizen to the government for availing the government facilities. Rupali Mishra कह रही हैं कि जो सर एक कंपलसरी पेमेंट है, एक अनिवार्य भुगतान है जो नागरिक देते हैं सरकार को ताकि वो उनसे सुविधाएँ ले पाएं। वेद कह रहे हैं जबरदस्ती से लिया जाने वाला वो पैसा जो सबकी भलाई में यूज हो, सरकार को दिए जाने वाले कर, पब्लिक सर्विस। शिवम कह रहे हैं, रितिका सर कुछ कंपलसरी फाइनेंशियल चार्जेस जो अपनी सर्विसेज के लिए देना हो। आशुतोष कहते हैं tax, uh, eligible, uh, eligible payment to welfare of the people. Akanksha कह रही हैं सर, अ, मंदिरों में ट्रस्ट के नाम पर पैसा जाता है वो लीगल है? बिल्कुल लीगल है Akanksha. Uh, Shivam, tax is pay for people जो गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं। चलिए इसको समझ लेते हैं। आप में से बहुत सारे लोगों ने ठीक कहा। टैक्स थोड़ा सा ध्यान रखना है, tax is nothing but a mandatory payment, that's it. कर एक अनिवार्य भुगतान है, आप कर के दायरे में आते, you have to पे, आपको कर देना पड़ेगा।
ठीक है, नहीं दोगे पनिशमेंट मिलेगी। तो कर एक अनिवार्य भुगतान है, जबकि फीस अनिवार्य भुगतान नहीं। और एक जो बहुत जरूरी चीज है आपको समझनी चाहिए कि फीस के बदले में कुछ सर्टेन सर्विसेज का प्रॉमिस किया जाता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप मेट्रो से एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर रहे हो, ट्रेन में से एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो, जो टिकट खरीदते हो वो क्या है, फीस है। तो फीस के बदले में कुछ सेवाओं का प्रॉमिस किया जाता है। टैक्स के बदले में सरकार कोई प्रॉमिस नहीं करती। आपसे कभी कहती है क्या टैक्स जमा करो आपके घर के सामने की नाली बना देंगे? तो <clears throat> tax के बदले में किसी भी सुविधा का, किसी भी सर्विस का कोई प्रॉमिस नहीं करती सरकार। ठीक है कि कराती सारा उसी पैसे से, लेकिन आपको कभी कोई प्रॉमिस करती है क्या कि टैक्स जमा करो ये काम करा देंगे? नहीं, आप वो तो thank you भी नहीं बोलती सरकार। तो तो टैक्स के बदले में किसी भी सर्विसेज की प्रॉमिस नहीं की जाती, फीस के बदले में सर्विसेज की प्रॉमिस की जाती। अच्छा, फीस का फायदा उसी को मिलता है जो फीस पे करता है। मतलब आप बस में जा रहे हो, कंडक्टर से टिकट खरीदी आपने, कहीं साथ में ये मेरे पेरेंट्स हैं, तो क्या बोलेगा, उनकी भी टिकट लो। तो ट्रैवल उसी को करने को मिलेगा जो टिकट खरीदेगा। जबकि टैक्स के साथ ऐसा नहीं होता। आप देखिए टैक्स से बनी हुई सड़कों पर वो लोग भी चलते हैं जो टैक्स पे नहीं करते। फुटपाथ पे लोगों ने अपना drawing room, bedroom, sometime bathroom, toilet सब बना रखा है। अब कोई फुटपाथ पे सोया हो, आप जाके ए उठो, ये मेरे टैक्स से बना हुआ है, वो क्या बोलेगा, क्यों रो रहा है, तू भी आजा। तो टैक्स का फायदा उन लोगों को भी मिलता है जो टैक्स पे नहीं करते। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि आर्टिकल 27 टैक्स लगाने को मना करता है, फीस लगाने को नहीं। बी केयरफुल, जब भी यहाँ से क्वेश्चन आए तो जरूर इस वर्ड पे ध्यान रखिएगा, वो टैक्स पूछ रहा है या फीस पूछ रहा है। ठीक है, तो टैक्स देने को मना करता है, फीस देने को नहीं। आप अक्षरधाम मंदिर जाइए, कोई पैसे नहीं लगते, आप स्वामीनारायण जी के दर्शन करके आइए, एक रुपए खर्च नहीं होंगे। लेकिन आप उनकी एग्जीबिशंस देखेंगे, म्यूजिकल फाउंटेन्स देखेंगे, you have to pay some fees. आप शिरडी साईं बाबा, तिरुपति बालाजी, वैष्णो देवी कहीं जाइए, पैसे लगते हैं क्या? मुफ्त है, दर्शन करके आइए। लेकिन आप वो वीआईपी लाइन से दर्शन करना चाहते हैं, you have to pay some fees. तो फीस लगाने से मना नहीं करता, टैक्स लगाने से मना करता है। तो जब भी यहाँ से क्वेश्चन आए तो जरूर आपको ध्यान में रखना चाहिए इस बात को। ओके, क्लियर है ये? चलिए अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। आर्टिकल 28। आर्टिकल 28 क्या कहता है, लिख लीजिए। Freedom to participate in religious prayers.
Very clear Ritika. चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको भी क्लियर करते हैं। आर्टिकल 28। अच्छा, आप लोग जब कहते हैं क्लियर तो क्लियर या क्लियर, ये ध्यान रखिए, सारी चीजें एकदम क्लियर होनी चाहिए। और क्लियर होने का जो पैरामीटर है वो ये कि अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन पूछे जाएँगे तो आप गलत नहीं करेंगे। तो मैं फिर आपसे कह रहा हूं, पिछली क्लासेस में कहा, कहता ही रहूंगा जब तक आऊंगा कि जो भी टॉपिक आप यहाँ डिस्कस कर रहे हैं जरूर प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कीजिए, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कीजिए। आपके लिए इन टॉपिक्स के पढ़ने का मतलब केवल इतना है कि यहां से पूछे जाने वाले क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होने चाहिए। और आप देखिए ये बहुत जरूरी है, क्योंकि क्या होता है कि हम यहाँ, मैं आपको आर्टिकल्स क्या है उसको एक्सप्लेन करते रहा हूं, चीजें समझ में आ जा रही। कई बार जो क्वेश्चंस की लैंग्वेज है तो वो अलग-अलग एंगल से पूछे जाते हैं, हमें भी नहीं पता, पता नहीं किस एंगल से पूछेगा। तो जब आप previous year paper regular practice करते हैं तो आपको एक आइडिया लग जाता है कि अच्छा इसको ऐसे भी देखा जा सकता है, ऐसे भी देखा जा सकता है। तो जरूर आपको उस पर काम करना चाहिए। अच्छा, वहीं पर आप देखिए क्लासेस में क्या होता है कि टीचर इतना एलोबरेट करके बताता है तो क्लासेस में तो आपको 100% चीजें समझ में आ जाती। दिक्कत आपको कब होती है, जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो, तो असल में आपको टीचर की जरूरत वहां होती है, तो और अनफॉर्चुनेटली वहां आपको टीचर नहीं मिल पाता। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप जो भी क्लासेस कर रहे हैं, जिन भी विषयों की, ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे भी, तो क्लासेस कीजिए और जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, आपके टीचर आपको बता के जा रहे हैं, उसके बाद जरूर उन पर मैक्सिमम क्वेश्चंस आप देखिए कि आप लगभग सभी क्वेश्चंस के आंसर दे पा रहे हैं या नहीं दे पा रहे हैं। कहीं किसी तरीके का डाउट है उसको नोट करके रख लीजिए, जैसे ही अगली मुलाकात होती है पूछ जरूर लीजिए, ठीक है, ताकि आपके टॉपिक 100% क्लियर हो जाए। और ये ध्यान रखिए, जितने कम डाउट्स के साथ आप अपने एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे, आपके सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी उतनी ज्यादा बढ़ जाती है। तो डाउट्स पे अपने काम कीजिए। इन विषयों के बड़ी सारी चीजें, जैसे पॉलिटी बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, लोग बाग जिंदगी देते हैं अपनी समझने के लिए, हम चंद घंटों की क्लासेस में पॉलिटी समझ लें not possible, लेकिन एसएससी के लिए पॉलिटी वो समझी जा सकती है। तो आप अपने आप को फोकस कीजिए। प्रीवियस ईयर पेपर आपको डाइवर्ट होने से भी बचाते हैं कि आप इधर उधर कहीं ना चले जाएं, तो जरूर अपने प्रैक्टिसेस में अपने प्रीवियस ईयर पेपर को भी लेकर आइए। तो जब आप कहते हैं क्लियर, यकीन मानिए बड़ा अच्छा सा लगता है हमें कि चलो बच्चों को सब कुछ क्लियर हो गया, लेकिन क्लियर होना, आपका एग्जाम भी क्लियर होना उतना ही जरूर, वो और ज्यादा अच्छा लगता है। तो जरूर अपने डाउट्स पे काम कीजिए। क्वेश्चन है हमारा बेहतर यूटिलाइजेशन यही है, कहानियां तो हम आपको सुनाते ही रहते हैं, लेकिन अगर आपके डाउट्स क्लियर हो गए तो जाके हमारा कहीं बेहतर यूटिलाइजेशन हो पाता है। तो जरूर इसका ख्याल, ख्याल रखिए आप। चलिए आर्टिकल 28, आर्टिकल 28 <clears throat> आप previous year paper topic wise नहीं मिलता है, मिलता है आशुतोष, ठीक है, घटना चक्र है, तमाम किरण पब्लिकेशन, अब तो तमाम सारे पब्लिकेशन है, अलग-अलग लोग छापते रहते हैं, तो जरूर। और अगर नहीं भी मिलता है तो आप प्रीवियस ईयर लेके आइए, थोड़ा सा वर्कआउट कर लीजिए, इसी बहाने कई बार आप पढ़ेंगे प्रीवियस ईयर पेपर। तो no more funny excuses. Okay, article 28, article 28 says कि शिवम भी लास्ट में क्वेश्चन आपके लेंगे, थोड़ा पहले ये डिस्कस कर लें, यहां से कोई दिक्कत हो तो वो पहले पूछ लीजिएगा, बाकी जो इधर उधर के क्वेश्चन है अभी मैं आपको अंत में बताता हूं। 28 क्या कहता है? 28 कहता है freedom to participate in religious affairs. Freedom लिख लीजिए, freedom to participate in religious prayers, धार्मिक प्रार्थनाओं में उपस्थित होने की स्वतंत्रता, धार्मिक प्रार्थनाओं में उपस्थित होने की स्वतंत्रता, freedom to participate in religious prayers. Freedom to participate in religious prayers मतलब आप किसी भी धार्मिक प्रार्थना में पार्टिसिपेट करने या ना करने के लिए स्वतंत्र हैं, आपको कोई फोर्स नहीं कर सकता। ठीक है, आप देखिए अभी जैसे कुछ समय पहले एक न्यूज आई थी, आप लोगों ने भी सुनी होगी शायद, कि कुछ मुस्लिम स्टूडेंट्स थे जिन्होंने सरस्वती वंदना गाने से मना कर दिया, स्कूल मैनेजमेंट ने उनको स्कूल से निकाल दिया। वो बच्चे सुप्रीम कोर्ट में चले गए और सुप्रीम कोर्ट में ने कहा कि साहब हाँ ये उनका रिलीजन में बुत की पूजा नहीं होती, इस तरीके से प्रार्थना नहीं होती, आप उनको फोर्स नहीं कर सकते। बाद में स्कूल मैनेजमेंट ने उनको स्कूल में एडमिट कर लिया वापस। तो सवाल ये है कि इस तरीके से डिसिप्लिन का वॉल्यूशन नहीं होगा, मन में प्रार्थना करो मन में नहीं करो, फिर भी कॉन्स्टिट्यूशन ये फंडामेंटल राइट के रूप में आपको ये अधिकार देता है। ऐसा क्यों? ऐसा केवल इसलिए क्योंकि जो हम लोग, हम जो ह्यूमन है, basically we are free kind of being, हम बड़े स्वतंत्र प्रकार के जीव हैं, हमको we don't like बाउंडेशंस, हमको बंधन पसंद नहीं। ठीक है, अभी आपको एक कह दिया जाए कि इस कमरे के बाहर नहीं जा सकते आप, तो वो खुजली होनी शुरू हो जाएगी, जाके बालकनी में ही खड़े हो गए, लेकिन होगा ऐसे कैसे नहीं आ सकते। आप जहां रहते हैं उस कॉलोनी के बाहर कह दिया जाए तो आप दूसरी कॉलोनी में जाओगे, लेकिन जाओगे जरूर। तो we don't like बाउंडेशंस, हमको बंधन पसंद नहीं है। इसके अपोजिट आपको फ्री कर दिया जाए तो फिर कहीं कोई दिक्कत नहीं होती। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप मान लीजिए जामिया मिल्लिया इस्लामिया में पढ़ते हैं, उनकी डेढ़ दो बजे नमाज का टाइम होता है, आपका कोई मुसलमान दोस्त आके आपसे कहे हाँ भाई चल नमाज का टाइम हो गया, तो आपको कहे नहीं यार मैं कहाँ जाऊंगा, मैं तो हिंदू हूं। तो ऐसे नहीं होता भाई, चलना तो पड़ेगा, स्टूडेंट है तो यहाँ का, नमाज तो पढ़नी पड़ेगी। अब कान में क्या पड़ गया, नमाज पढ़नी पड़ेगी। अब आप भी अकड़े अगर नहीं पढ़ता क्या करोगे, अब माहौल ही बदल गया। ऐसे आप अपने मुस्लिम दोस्त को फोर्स करोगे वो भी ऐसे ही रिएक्ट करेगा। तो यहाँ, यहाँ माहौल, यहाँ एक डिस्टेंस क्रिएट हो रहा है। इसके अपोजिट आपका दोस्त आपको फ्री छोड़ दे कि भाई मेरी तो नमाज का टाइम होगा, तू देख ले क्या करेगा, चलता है तो चल। अब उसने फोर्स नहीं किया आपको।
फोर्स नहीं किया तो क्या पता आपके मन में आ जाए यार यहीं बैठे बैठा क्या करूँगा, चल के देख के आते करते क्या है ये, शायद आप चले जाओ, शायद आपका मुसलमान दोस्त भी ये सोच के चला है, अच्छा वहाँ समझ में तो कुछ आएगा नहीं, अलग तरीके के रिचुअल्स, अलग तरीके की प्रेयर्स हैं, लेकिन क्यूरियोसिटी होती है ना, क्या बोल रहे थे, बाहर निकलेगा आप तो पूछोगे क्या बोल रहे थे यार अंदर, कहेगा कुछ नहीं यार वो अल्लाह ताला से दुआ मांग रहा था, बरकत दे, मुसीबतों से बचा। तो आपको लगेगा यार यही तो हम भी मांगते हैं, प्रभु दुख दूर करो, कृपा करो। तो जब आप जानना शुरू करते हो यार कहीं कुछ खास डिफरेंसेस नहीं है, फर्क क्या, वो अरबी में मांग रहा था, मैं हिंदी संस्कृत में माँगता हूँ, तो ये कोई वजह तो नहीं है ना किसी की गर्दन काटने की। तो ये सब जब आप जानना शुरू करते हो तो वो फ्रेटर्निटी वाला प्रॉमिस जो हमने किया है संविधान में, बंधुता भाईचारा वाला, वो बढ़ता है। ये फोर्सफुली नहीं किया जा सकता, आपको उससे जबरदस्ती करा के नहीं किया जा सकता, आपको फ्री छोड़कर ही किया जा सकता है। इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 21, 28 के माध्यम से क्या कहता है, you are very much free to participate और not to participate. ठीक है, आप किसी भी धार्मिक प्रार्थना में उपस्थित हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। अच्छा, मजे की बात है, ये वाला फ्रीडम ऐसा नहीं केवल दूसरे के रिलीजन में, आपके अपने रिलीजन में भी है। आपके अपने घर में पूजा पाठ नमाज ये सब चलिए, आप मना कर दीजिए मैं नहीं आता, ये अलग बात है। पिताजी लठ उठाते हैं तो सारा संविधान एक तरफ, तो मैं उनके लठ की तो खैर कोई गारंटी नहीं दे सकता, वो तो आप अपने रिस्क पे देखना। हाँ, वो आपके ऊपर मुकदमा नहीं कर सकते, तो लठफट तो आप अपने रिस्क पे देखना। तो आर्टिकल 28 आपको फ्रीडम देता है to participate in any religious prayers. इतनी बातें क्लियर हैं, ये समझने में कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? Yes, all set, any doubt, all clear? चलिए कहानी आगे बढ़ाते हैं। हमारा अगला फंडामेंटल राइट, छोटा सा फंडामेंटल राइट है वो भी। अच्छा, 25 थोड़ा सा समझ लीजिए अंजलि। 25 में हमने बस ये बात की थी कि वो तीन बातें कहता है आर्टिकल 25 कि आपको धर्म चुनने की आजादी है, धर्म के अनुसार आचरण करने की आजादी है और धर्म का प्रचार प्रसार करने की आजादी है। यही तीन बात कहता है आर्टिकल 25। चलिए अब अगली तरफ, अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं, राइट टू education and culture, धार्मिक, सॉरी, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, right to education and culture, शिक्षा और संस्कृति का अधिकार। इसमें हमको केवल दो आर्टिकल डिस्कस करने हैं, आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30। आप देखिए, ये अकेला ऐसा फंडामेंटल राइट है जो माइनॉरिटीज को ध्यान में रखकर बनाया गया है, जो अल्पसंख्यकों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। अल्प माइनॉरिटी, आप देखिए the word minority is not defined in our constitution. हमारे संविधान में कहीं परिभाषित नहीं है कि ये अल्पसंख्यक किसको कहेंगे। समय समय पे president will decide with the concern, with the advice of parliament. संसद ये तय करती है कि कौन सा समुदाय, अ, अल्पसंख्यक होगा। वो किसी भी आधार पर तय कर सकते हैं, वो धर्म के आधार पे, जाति के आधार पे, भाषा संस्कृति के आधार पे, किसी भी आधार पर किसी भी कम्युनिटी को माइनॉरिटी डिक्लेयर किया जा सकता है। माइनॉरिटी मतलब अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक मतलब जो संख्या में कम हो। अच्छा, जो संख्या में कम होते हैं उनके अंदर बाय डिफॉल्ट एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी होता है। ठीक है, एक इनसिक्योरिटी होता है कि साहब हम हमारे बाद, अ, अ, हमारी विरासत का क्या होगा, इन सब चीजों का क्या होगा। तो आप देखिए ये डर तो मेजॉरिटी में भी है, मेजॉरिटी में भी है। आप अच्छा, एक मिनट में आया, एक मिनट आया।
Sorry for interruption. Okay, तो अब आ जाइए, हम बात कर रहे थे कि ये जो वर्ड माइनॉरिटी है, माइनॉरिटी, एक मिनट, This minority is not defined in our constitution, हमारे संविधान में परिभाषित नहीं है। तो मैं, हम बात कर रहे थे कि माइनॉरिटी जो भी अल्पसंख्यक है उसको एक, उसके अंदर एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी है कि साहब वो कम है, उनके बाद उनकी परंपरा विरासत इन सब का क्या होगा। तो आप देखिए ये डर तो मेजोरिटी में भी होता है। आप इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं तमाम सारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को, और फिर आप जब उसके कारण तलाशते हैं कि साहब क्यों है ये समस्याएँ, तो आप बहुत सारे कारण देखते हैं, बड़े सारे रीजंस होते हैं उसके। तो उन्हीं बहुत सारे कारणों में कुछ ऐसे कारण हैं, म-, मतलब कुछ कारण आप जो हाईलाइट करते हैं इंपॉर्टेंट, उसी में से साहब एक कारण है कि साहब increasing population is the reason behind all these things. जो बढ़ती जनसंख्या है एक बड़ा कारण है इन सारी समस्याओं के पीछे। तो साहब जनसंख्या क्यों बढ़ रही है? जनसंख्या बढ़ रही है कि साहब, अ, कि हमारे देश में आप देखिए तमाम सारे उसके भी कारण हैं, लेकिन उसमें एक मेन कारण ये है कि साहब हमारे देश में लोगों के अंदर बेटों की बहुत चाह है कि साहब बेटा हो। बे-, बात तो लोग ऐसे करते हैं जैसे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य हैं, ठीक है, कि बेटा हो, वंश आगे बढ़ाना है। तो आप देखिए जब ये डर, जिन लोगों ने भी वंश आगे बढ़ाया क्या मिला उनको, राजीव गांधी जी ने वंश आगे बढ़ाया क्या मिला उनको, तो, आ, जो भी, आ, ये बातें करते हैं तो कहीं ना कहीं ये कि हमारी परंपरा विरासत आगे बढ़े। सोचिए जब ये डर मेजोरिटी में है तो माइनॉरिटी में ये किस लेवल का होगा, ठीक है। तो वो तो है ही थोड़े से, तो उनको लगता है कि साहब हमारे बाद हमारी परंपरा विरासत का क्या होगा। तो संविधान कहता है कि भाई आपको डरने की क्या जरूरत है, अगर आपको यही सारी दिक्कत है तो हम उसके लिए प्रोविजंस करते हैं। और ये 29 और 30 उन्हीं प्रोविजंस की बात करते हैं। तो ये क्या कहते हैं एक बार लिख लीजिए आप। 29 कहता है, आ, लिख लीजिए, minorities have a right, minorities have a right to manage their institutions. Sorry, sorry, minorities have a right to secure their language, culture and script. अल्पसंख्यकों को अधिकार होगा, अल्पसंख्यकों को अधिकार होगा कि वो अपनी भाषा, संस्कृति और लिपि की सुरक्षा के लिए प्रयास करें। Minorities have a right to secure their language, culture and script. अल्पसंख्यकों को अधिकार होगा कि वो अपनी भाषा, संस्कृति और लिपि की सुरक्षा के लिए प्रयास करें। यहाँ ध्यान रखिएगा कि ये जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं अल्पसंख्यकों को, वो केवल लैंग्वेज, कल्चर और स्क्रिप्ट, इन तीन के आधार पर, ठीक है। बाकी यहाँ कोई रिलीजन, कोई धर्म जाति की बात नहीं की गई है, ये भाषा, संस्कृति और लिपि की बात कर रहा है, इसकी सुरक्षा के लिए प्रयास कर सकते हैं। और सबसे अच्छा प्रयास क्या है? एजुकेशनल इंस्टीट्यूट खोल लो। Education is the best way to explore something, to secure something. जैसे मेरी बातें अलग-अलग क्लासेस में, ऑफलाइन, ऑनलाइन, हजारों हजार स्टूडेंट में फैल रही हैं। आप भी जाके ये सब बातें पता नहीं कितने लोगों से डिस्कस करते होगे। तो ये बातें तो रोजाना एक्सप्लोर हो रही है ना। मैं फिजिकली रहूँ ना रहूँ, मेरी बातें आपके माध्यम से जिंदा है, मैं आपके माध्यम से जिंदा हूँ। तो यहाँ पर, अ, एजुकेशन तो सबसे अच्छा तरीका है। तो ये कहता है कि साहब इनकी भाषा, संस्कृति और लिपि, लिपि समझते हैं ना आप, लिपि जैसे ही अंग्रेजी में लिखा है ये रोमन लिपि है, रोमन स्क्रिप्ट है, हिंदी में लिखा होता है देवनागरी होती है। तो भाषा, संस्कृति और लिपि, इन तीन की सुरक्षा के लिए बात ये करता है आर्टिकल 29। अच्छा, फिर 30 क्या कहता है वो भी लिख लीजिए। हेलो अजय, welcome. आ, ये क्या कहता है आर्टिकल 30 लिख लीजिए, लिख लीजिए, minorities have a right to manage their institutions. Minorities have a right to manage their institutions. अल्पसंख्यकों को अधिकार होगा, अल्पसंख्यकों को अधिकार होगा कि वो अपनी संस्थाओं का प्रबंधन भी स्वयं करें। Minorities have a right to manage their institutions. अल्पसंख्यकों को अधिकार होगा कि वो अपनी संस्थाओं का प्रबंधन भी स्वयं करें। Minorities have a right to manage their institutions. अल्पसंख्यकों का को अधिकार होगा कि अपनी संस्थाओं का प्रबंधन भी स्वयं करें। मतलब कि जो ऑर्गेनाइजेशन इन्होंने खोल रखी है इसका मैनेजमेंट भी यही माइनॉरिटी कम्युनिटी ही करेंगी। इतनी कहानी क्लियर है। यहाँ भी, अ, वो शर्त लागू होती है कि अगर इन ऑर्गेनाइजेशंस में सरकार का फंड इन्वॉल्व है तो उससे मिलने वाला बेनिफिट सभी को मिलेगा और मैनेजमेंट में भी सरकार पार्टिसिपेट कर सकती है। क्लियर? चलिए अब आते हैं, बढ़ते हैं हम हमारे आखिरी फंडामेंटल राइट। ये इतनी बात समझने में कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए, हमारा आखिरी फंडामेंटल राइट है, बहुत महत्वपूर्ण है वो, वो है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज।
संवैधानिक उपचारों का अधिकार। और इसमें हमको केवल एक आर्टिकल पढ़ना है, आर्टिकल 32। आर्टिकल 32। तो आप कहेंगे साहब आर्टिकल 30 तक बात कर रहे थे, ये अचानक से आर्टिकल 32 पर आ गए, ये आर्टिकल 31 कहाँ गया? आर्टिकल 31 आप देखिए, आप जब ये टॉपिक हमने शुरू किया था तो हमने समझा था कि we had 7 fundamental rights, हमारे पास 7 मौलिक अधिकार थे। One of them, right to property, was removed when? Right to property was removed when? In 1978 by 44th amendment. 44वां संविधान संशोधन करके 1978 में हमने संपत्ति के अधिकार को निकाल दिया गया। But when it was fundamental right, it was under article 31। ये भी सवाल पूछा गया, ध्यान में रखिएगा कि सवाल पूछा गया है कि right to property was our fundamental right under which article? कौन से अनुच्छेद के तहत संपत्ति का अधिकार हमारा मौलिक अधिकार था? आर्टिकल 31। तो चूँकि अब ये निकाल दिया गया है तो हम इसकी बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे आर्टिकल 32 की। तो आइए समझते हैं ये क्या कहता है। आकांक्षा पूछ रही हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल्स क्यों हैं, एक्ट क्यों नहीं है? आकांक्षा, हमने ये जब ये टॉपिक शुरू किया था, आपने शायद, आपने पता नहीं वो वीडियो देखी कि नहीं, अगर नहीं देखी एक बार फिर से देखिएगा। हमने बात किया था कि जो इंस्ट्रक्शंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है they are called articles. तो instructions of constitution are called articles and instructions of law books are called acts. ठीक है, आप देखिए, अ, फिर से आप इसको समझ लीजिए कि हमारा जो संविधान है, आपको मालूम है कि ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है, तो instructions of constitution are called articles, ये अनुच्छेद कहलाता है। ठीक है, और इसी कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पे तमाम सारी लॉ बुक्स बनी है, सीआरपीसी, आईपीसी, कंपनी एक्ट, ये एक्ट, वो दुनिया भर के एक्ट्स हैं। तो ये जो सारे लॉ बुक्स हैं ये भी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है। तो these instructions of law books are called acts. धाराएँ, धाराएँ, दफाएँ, सेक्शंस अलग-अलग नाम से आप जानते हैं। तो व्हेनेवर you heard that कि this is mentioned in that article, जब भी आप ये सुने कि कहता है फला आर्टिकल में लिखा, मतलब वो संविधान की बात हो रही। अगर कहा जाए कि फला एक्ट, फला धारा ये कहती है, मतलब किसी लॉ बुक के बारे में बात हो रही है। तो इसीलिए जब हम कॉन्स्टिट्यूशन के कंसर्न में बात करते हैं तो हम हमेशा आर्टिकल वर्ड इस्तेमाल करते हैं। मेरे ख्याल से क्लियर होगा आकांक्षा आपको? क्लियर है आकांक्षा?
चलिए, ये हमने पहले भी बात की थी पहली क्लास में भी, आप एक बार देख लीजिएगा। तो आर्टिकल 32 आ, क्या कहता है? आर्टिकल 32, देखिए अभी तक जिन पाँच मौलिक अधिकारों का जिक्र आपने किया, ये सारे मौलिक अधिकार बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन कल को मान लीजिए कोई आ, मना कर दे कि I don't believe that you have any fundamental right, then what will you do? अब क्या करोगे आप? तो इन मौलिक अधिकारों की सुरक्षा बहुत जरूरी है कि आ, आप इनका अगर इनको इनको अगर माना ही नहीं गया, कोई मानने से मना कर दे, तो फिर क्या करोगे आप? तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इन फंडामेंटल राइट की सिक्योरिटी भी उतनी ही ज्यादा जरूरी है। तो आर्टिकल 32 उन्हीं सिक्योरिटी का प्रोविजन करता है। क्या कहता है, लिख लीजिए आप, लिख लीजिए। सबसे पहले ये क्या कहता है, ये कहता है one can one can complain directly in Supreme Court, one can complain directly in Supreme Court if he has violation of fundamental rights. जब मैं ही कह रहा हूँ तो ही शी सब है, ठीक है। One can complain directly in Supreme Court when he has violation of fundamental rights. मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होने पर कोई भी सीधा सुप्रीम कोर्ट में शिकायत कर सकता है, ठीक है। प्रॉपर्टी को फंडामेंटल राइट के तहत क्यों हटा दिया गया, आकांक्षा पूछ रहे आप। पहली क्लास में हमने ये डिस्कस किया था, मतलब जब हम ये फंडामेंटल राइट टॉपिक शुरू किया था तो हमने ये डिस्कस किया था। आप एक बार जरूर वो वीडियो देख लीजिएगा पुराना, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है आकांक्षा। ये आर्टिकल 32 क्या कह रहा है, इस पे एक बार फोकस कर लीजिए। ये कहता है one can complain directly in Supreme Court if he has violation of fundamental rights. मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होने पर कोई भी सीधा सुप्रीम कोर्ट में शिकायत कर सकता है, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है कि आप पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाते हैं, सेशन कोर्ट, हाई कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। But if you have a violation of fundamental right, what can you do? You can approach directly in Supreme Court. सीधा सुप्रीम कोर्ट में आप जा सकते हैं। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट भी आपकी इस शिकायत को प्रायोरिटी बेसिस पर देखेगा। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में शिकायत करना ये अपने आप में एक फंडामेंटल राइट है। मौलिक अधिकारों के लिए सुप्रीम कोर्ट में जाना is a fundamental right itself. तो even Supreme Court can not deny it, वो इसको मना नहीं कर सकते। इनफैक्ट ये प्रायोरिटी बेसिस पर देखते हैं। तो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो तो आप सीधा सुप्रीम कोर्ट में शिकायत कर सकते हैं। ओके, तो यही वजह है कि आप देखिए कि आ, क्या कहते हैं, डॉक्टर अंबेडकर ने इन कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को heart and soul of constitution कहा है। क्यों? क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे फंडामेंटल राइट और उन फंडामेंटल राइट्स की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी आर्टिकल ट्वेंटी, अ, थर्टी टू की कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज की। इसीलिए अंबेडकर जी ने इन कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को heart and soul of constitution कहा है। इसको भी नीचे नोट करके लिख लीजिए। According to Ambedkar ji, according to Ambedkar ji, constitutional remedies are heart and soul of constitution. According to Ambedkar ji, constitutional remedies are heart and soul of constitution. Ambedkar ji के अनुसार संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान की हृदय और आत्मा है। ध्यान रखिएगा, उन्होंने पूरे मौलिक अधिकारों को नहीं कहा, केवल संवैधानिक उपचारों के अधिकारों को कहा है। संविधान की हृदय और आत्मा है। ठीक है, एक बार ये समझ लीजिए आकांक्षा, फिर अभी जब ये खत्म कर लेंगे तो फिर अगला जो हम आखिरी जो पंद्रह मिनट दस मिनट है वो आपके क्वेश्चंस के लिए ही रखते हैं, फिर आप ही अपने सारे सवाल पूछ लीजिएगा, अदरवाइज हम डाइवर्ट हो जाएँगे। तो एक बार ये कर ले ताकि आपको भी लगे कि एक टॉपिक कंप्लीट हो गया और फिर आपके सवालों को भी ले लेंगे। चलिए, तो ये बात तो समझ में आ गई कि साहब अगर मौलिक अधिकारों का, अ, वॉयलेशन हुआ तो हम सीधा सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं तो सुप्रीम कोर्ट में जाएँगे तो सुप्रीम कोर्ट करेगा क्या, वो हमको रेमेडीज देगा कैसे? तो हमको रेमेडीज देने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास क्या टूल्स हैं? तो उसके पास जो टूल्स हैं वो कहलाते हैं रिट्स। धारा, अ, इसको हिंदी में भी रिट ही कह लीजिए। ये रिट पाँच प्रकार के होते हैं। रिट का मतलब एक तरीके का आदेश है, एक ऑर्डर है। ये पाँच प्रकार के होते हैं। ये कौन-कौन से हैं एक बार आप लिख लीजिए, फिर बात करते हैं। अच्छा, आप में से जो लोग हिंदी में लिख रहे हैं मैं उनको सजेस्ट करूँगा कि अंग्रेजी वाले नाम भी जरूर लिखते चलें। कई बार वो देवनागरी में पूछ लेता है तो आपको परिचित होना चाहिए। थोड़ा लैटिन नेम है ये सारे। सबसे पहला है हैबियस कॉर्पस, बंदी प्रत्यक्षीकरण। हैबियस कॉर्पस, बंदी प्रत्यक्षीकरण। दूसरा मैंडमस, परमादेश। तीसरा प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन निषेध, कई जगह ये प्रतिषेध भी लिखा हुआ आता है। चौथा सर्चुरारी, उत्प्रेषण, पांचवा को वारंटो, अधिकार प्रक्षा। ये पाँच रिट्स हैं जो आर्टिकल 32 के through supreme court can issue. ठीक है, ये पाँच रिट्स हैं सुप्रीम कोर्ट इशू करता है आर्टिकल 32 के तहत। ठीक है, तो ये क्या कहते हैं, एक एक करके समझ लेते हैं। ये थोड़ा सा टफ सा साउंड करता है, लेकिन ये बड़ा आसान सा है, बहुत आसानी से आप इसको समझ पाएँगे। एक एक लाइन की इंटरप्रिटेशन है इनकी। हैबियस कॉर्पस, सबसे पहले ये क्या कहता है? हैबियस कॉर्पस कहता है कि अपना ये सुप्रीम कोर्ट जारी करता है किसी के खिलाफ, किसी व्यक्ति के खिलाफ, किसी अथॉरिटी के खिलाफ भी। कब जारी करेगा? जब कोई व्यक्ति या अथॉरिटी किसी दूसरे को कैद करके रख ले, ठीक है, तो उसको रिलीज कराने के लिए, उसको छुड़ाने के लिए सुप्रीम कोर्ट जारी करता है हैबियस कॉर्पस। ठीक है, तो यहाँ, अ, जो हैबियस कॉर्पस है वो क्या करता है, ये basically what it this writ does, it ensures physical liberty, ये शारीरिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है। जैसे आपने पढ़ा था कि police will present you before magistrate within 24 hours, police 24 घंटे के अंदर अंदर, अ, अगर अरेस्ट करती है तो वो मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करेगी। अगर पुलिस ने ऐसा नहीं किया तो, अगर पुलिस ने ऐसा नहीं किया तो आपके परिवार वाले आपके बिहाफ पर सीधा सुप्रीम कोर्ट में शिकायत कर सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट उस पुलिस अथॉरिटी को क्या रिट जारी कर देगी, हैबियस कॉर्पस, कहेगा जिसको बंदी बना रखा है उसको प्रत्यक्ष करो, ठीक है, जिसको बंदी बना रखा है उसको प्रत्यक्ष करिए, उसको सामने लेकर आइए। तो habeas corpus basically what this writ does, it ensures physical liberty, ये शारीरिक स्वतंत्रता सुनिश्चित करता है, ठीक है, तो शारीरिक स्वतंत्रता सुनिश्चित करता है। फिर मैंडमस क्या करता है? मैंडमस ये सुप्रीम, ये जारी करता है सुप्रीम कोर्ट किसी भी अथॉरिटी के खिलाफ, किसी भी प्राधिकारी के खिलाफ ये जारी करता है। कब जारी करेगा? जब कोई अथॉरिटी अपना काम नहीं कर रही, जो उसका काम है अगर वो काम वो नहीं कर रही है तो उस अथॉरिटी को उसका काम करने के लिए, कहने के लिए सुप्रीम कोर्ट क्या जारी करता है?
मैंडमस, ठीक है, कि कहता we order do your duty, अपना काम करो, हम आदेश देते हैं कि अपना काम करो। तो अगर कोई अथॉरिटी अपना काम नहीं कर रही है तो उसको उसका काम करने के लिए कहने के लिए मैंडमस जारी किया जाता है। फिर प्रोहिबिशन क्या होता है? प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन ये देखिए, ये वाला रिट, ये दोनों रिट ये केवल निचली अदालतों को जारी किया जाता है, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के लिए जारी किया जाता है। प्रोहिबिशन कब जारी करेंगे? जब किसी चलते हुए मुकदमे को रोकना हो। क्यों रोकना हो? वजह बहुत सारी होती, बहुत सारी वजहें हो सकती हैं। किसी भी वजह से अगर किसी चलते हुए मुकदमे को रोकना हो <coughs> तो सुप्रीम कोर्ट क्या जारी करता है? Prohibition. Basically this is stay order for running cases, ये चलते हुए मुकदमे को रोकने के लिए जारी किया जाता है, ठीक है। तो this is stay order for running cases, चलते मुकदमे को रोकने के लिए जारी किया जाता है। सर्चुरारी कब जारी किया जाता है? सर्चुरारी जारी किया जाता है जब किसी मुकदमे को ट्रांसफर करना हो एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में। जनरली ये अपर कोर्ट में ट्रांसफर करते हैं, अपर कोर्ट में ट्रांसफर करते हैं यानी बेसिकली इस वर्ड का लिटरल मतलब है सर्टिफाई करना। सर्टिफाई करना मतलब जैसे मान लीजिए आप किसी एक कहीं क्लासेस अगर आप ले रहे हो, किसी एक बैच में आपने एडमिशन लिया, आपका कोई टॉपिक छूट जाता है तो आपका टीचर आपको दूसरे बैच में बुला लेगा। अब आप दूसरे बैच में जाओगे, हो सकता है जो बैच चेक कर वो आपको मना कर दे कि नहीं साहब, you are not student of this class, ठीक है। तो आप ऐसे में मैनेजमेंट से कहोगे तो मैनेजमेंट आपको एक अलाउ स्लिप दे देते हैं कि नहीं नहीं ठीक है जाके बैठो आप। तो अलाउ स्लिप दे के उन्होंने क्या किया, आपको ऑथराइज कर दिया, सर्टिफाई कर दिया दूसरे बैच में क्लास लेने, you are not authorise but now you are certified. इसी तरीके से एक मुकदमा है जो किसी एक कोर्ट में लड़ा जाना है, किसी भी वजह से, बहुत सारी वजह होती हैं इसकी भी, तो किसी वजह से इसको ट्रांसफर कर दिया जाता है अपर कोर्ट में। तो अपर कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया तो यहाँ आ, एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने सर्टिफाई कर दिया कि अब आप इस मुकदमे को यहाँ लड़ो। तो ये ट्रांसफर करने को ही कैसे करेगी वो सर्चुररी जारी करके। आप देखिए कठुआ रेप केस था वो जम्मू कश्मीर वाला, उसको ट्रांसफर कर दिया गया चंडीगढ़ कोर्ट में। अभी उन्नाव रेप का था मामला, वो जो विधायक था तो उसको ट्रांसफर कर दिया गया लखनऊ कोर्ट में। तो जनरली कई सारी वजह होती है कि वो मुकदमा प्रभावित हो, तमाम सारी और वजह होती हैं। तो जनरली उसको अपर कोर्ट में ट्रांसफर कर देते हैं और इसी बहाने उस मुकदमे का रिव्यू भी हो जाता है। तो ये वाले मुकदमे को ट्रांसफर करने के लिए जारी किए जाते हैं। फिर बचता है को वारंटो। को वारंटो सुप्रीम कोर्ट जारी करता है किसी के भी खिलाफ, किसी के भी खिलाफ मतलब कि आ, ये जब जारी करेगा जब कोई अथॉरिटी या कोई व्यक्ति अपने अधिकार क्षेत्र, अपनी ज्यूरिडिक्शंस के बाहर काम कर रहा हो। जनरली ज्यादातर ये गलत तरीके की अपॉइंटमेंट्स को रोकने के लिए जारी किया जाता है। ठीक है, जैसे बहुत सारे रूरल एरियाज में बड़े सारे ऐसे केसेस आते हैं कि कोई किसी इन्फ्लुएंशियल पोस्ट पर है और रिटायर हो गया, रिटायर हो गया तो भी वो अपने इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल करके अपने पद पर बना रहता है। रूरल एरियाज में इतनी अवेयरनेस नहीं होती लोगों को, अब वो गलत तरीके से पद पे गलत तरीके से कमा रहा है। अब अगर उसके खिलाफ किसी ने शिकायत कर दी तो फिर सुप्रीम कोर्ट उससे क्या पूछेगा, by what authority you have done this, किस अधिकार से आप इस पद पर बैठे हुए हैं, आप तो रिटायर हो चुके हैं। इसीलिए अधिकार परीक्षा इसको बोलते हैं कि किस अधिकार से आपने ऐसा कर लिया। तो ज्यादातर ये गलत तरीके की अपॉइंटमेंट्स को रोकने के लिए जारी किया जाता है। इतनी कहानी क्लियर है? एक बार फिर से समझ लीजिए, ये शारीरिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है हैबियस कॉर्पस, ये, अ, फिजिकल लिबर्टी को इंश्योर करता है, मैंडमस अथॉरिटीज को ऑर्डर देता है to do their duties, prohibition this is a stay order for running cases, चलते मुकदमे को रोकने के लिए, certiorari transfer to cases in one court to another, generally upper court में ट्रांसफर किया जाता है, quo warranto to asking a person और authority by what authority you have done this, किस अधिकार से आपने ये काम कर दिया। बेसिकली ये अधिकार क्षेत्र में काम करने के लिए कहता है। ज्यादातर ये गलत तरीके के अपॉइंटमेंट्स को रोकने के लिए जारी किया जाता है। तो ये पाँच रिट्स हैं जो आर्टिकल 32 के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट इशू करता है। लेकिन ये एक छोटी सी समस्या है। समस्या क्या है कि हमारा देश बहुत बड़ा देश है और देश के सभी भागों से ये पॉसिबल नहीं है कि लोग अपने मौलिक अधिकारों के लिए, अ, सुप्रीम कोर्ट आ सकें, दिल्ली आ सकें। तो उनको ये लाभ कैसे मिलेगा? तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन क्या करता है, ये रिट जारी करने का अधिकार हाई कोर्ट को भी दे देता है। कौन से आर्टिकल से? आर्टिकल 226, यानी even high court can issue these writs but under article 226, 226 के तहत article, uh, high court, even high court can issue these writs. Akanksha, मेरे ख्याल से आपके सवाल का जवाब मिल गया। ठीक, तो हाई कोर्ट भी, uh, रिट जारी कर सकता है सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ। अच्छा, कई बार सवाल पूछा जाता है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों के रिट जारी करने में पावर किसके पास ज्यादा है? तो हम कहते हैं साहब सुप्रीम कोर्ट नहीं, असल में पावर ज्यादा है हाई कोर्ट के पास। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो रिट जारी करता है वो केवल फंडामेंटल राइट के लिए जारी कर सकता है, जबकि हाई कोर्ट फंडामेंटल राइट के साथ साथ बाकी अन्य मामलों में भी ये रिट जारी कर सकता है। इसलिए कंपैरेटिवली हाई कोर्ट के पास पावर ज्यादा है। इतनी कहानी क्लियर है? शिशु क्या पूछ रहे हैं आप?
जी खर्चे तो होते ही हैं, वकील करना है, तमाम सारे केस फाइल करने का, तो एक्सपेंडिचर होते हैं, लेकिन गरीब लोगों के लिए वो भी, उसके लिए भी अरेंजमेंट्स हैं। अभी हम बात करेंगे, जब हम डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स बात करेंगे तो उसकी भी बात करेंगे, तो एक्सपेंडिचर तो होता है। Okay, any example regarding this? Rupali, किस चीज के लिए एग्जाम्पल पूछ रहे हैं आप? किस चीज का एग्जाम्पल? हमारे कम्युनिकेशन में थोड़ा गैप हो जाता है ना इस ट्रांसमिशन की वजह से। चलिए, तो ये थे हमारे फंडामेंटल राइट्स, जो छह फंडामेंटल राइट्स हमको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने दिए हैं, वो ये छंडा, छह फंडामेंटल राइट्स थे। The authority of high court more than Supreme Court regarding, नहीं, एक बार फिर से समझिए रूपाली, मैंने आपको क्या बताया कि Supreme Court can issue these writs कब? When one has violation of fundamental rights. अगर मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है तो आप सीधा सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, आर्टिकल 32 ए कहता है, और Supreme Court can issue these writs, ठीक है, to maintain the fundamental rights, मौलिक अधिकारों के लिए। लेकिन हाई कोर्ट के साथ साथ क्या है कि हाई कोर्ट फंडामेंटल राइट्स के रिगार्डिंग तो ये रिट जारी कर ही सकता है, वो अदर देन फंडामेंटल इश्यूज, तमाम सारे उनके एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज होते हैं, उसको भी मेंटेन करने के लिए इन रिट्स का इस्तेमाल वो कर सकता है। केवल फंडामेंटल राइट्स की बात नहीं होती वहाँ पर। तो वहाँ अदर देन कोई एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज है सपोज, तो उसको भी सॉर्ट आउट करने के लिए high court can issue these writs. तो इसीलिए आ, आ, ऐसा होने की वजह से ये माना जाता है कि हाई कोर्ट्स के पास regarding to writs power comparatively Supreme Court ज्यादा है, ठीक है, और कोई वजह नहीं। वैसे तो ये केवल एक स्टेट में कर सकता है, ये पूरे देश में कर सकता है। अच्छा, टू टू सिक्स मतलब सुप्रीम कोर्ट में आप जाएँगे अपने मौलिक अधिकारों को लेके, he can not deny. Why? Because article 32 is a fundamental right itself. But high court can deny, ये फंडामेंटल राइट नहीं। ये अलग बात है कि हाई कोर्ट डिनाई नहीं करता, लेकिन आप उसको फोर्स नहीं कर सकते, ठीक है, वो बाध्यकारी नहीं, क्योंकि 226 is not fundamental right, ठीक है। तो वैसे तो इनके पास इनका अधिकार क्षेत्र ज्यादा है, इनकी पावर ज्यादा है, लेकिन चूँकि इनकी लिमिटेशन क्या है कि ये रिट्स जारी करेंगे only regarding to fundamental rights, और high court can issue these writs for fundamental right as well as other administrative issues, इसलिए उनके पास ये ज्यादा है। क्लियर है? चलिए, आ, ये थे हमारे फंडामेंटल राइट्स। लेकिन हमने जब ये टॉपिक शुरू किया था तो हमने समझा था कि पार्ट 3 में आर्टिकल 12 से लेके 35 तक के आर्टिकल्स हैं। हमने आर्टिकल 12 से लेके 32 तक के आर्टिकल डिस्कस कर लिए। अब हमको 3 आर्टिकल और बचते हैं, आर्टिकल 33, 34, 35, वो भी लिख लीजिए आप फटाफट, वो भी समझ लीजिए। सबसे पहले आर्टिकल 33 लिख लीजिए। आर्टिकल 33 कहता है, लिख लीजिए, Parliament has a right to suspend, Parliament has a right to suspend the fundamental rights of armed forces. Parliament has a right to suspend the fundamental rights of armed forces. संसद को अधिकार होगा, संसद को अधिकार होगा कि वो सशस्त्र बलों के मौलिक अधिकारों को निरस्त कर दे। वो सशस्त्र बलों के मौलिक अधिकारों को निरस्त कर दे। Parliament has a right to suspend the fundamental rights of armed forces. संसद को अधिकार होगा कि वो सशस्त्र बलों के मौलिक अधिकारों को निरस्त कर दे। अब ये क्या होता है? अब देखिए, जो आर्म फोर्सेस हैं, चाहे वो तीनों सेनाएँ हों, वो पुलिस फोर्सेस हों, तमाम सारे इंटेलिजेंस सर्विसेज हैं और फोर्सेस हैं, इनको तैयार किया जाता है मुश्किल हालात से निपटने के लिए। मुश्किल हालात से निपटने के लिए तैयार किया जाता है, तो इसके लिए इनको टफ ट्रेनिंग की जरूरत होगी। अब इनके ट्रेनिंग के दौरान इनके तमाम सारे फंडामेंटल राइट का वॉलेशन हो जाता है। अब वो सुबह उठा के 4 बजे पीठ पे वजन रख के कहते हैं दौड़ो। अब आप कहिए no, I have a right to sleep, ठीक है, मैं तो 8 बजे से पहले नहीं उठूँगा, अब तो हो चुका फिर तो काम। तो one can not claim for their fundamental right. अगर वो, अ, इन आर्म फोर्सेस का मेंबर है तो वो अपने मौलिक अधिकारों को क्लेम नहीं कर सकता, क्योंकि अगर फंडामेंटल राइट्स को क्लेम करेगा तब तो वो ट्रेनिंग ही पूरी नहीं हो पाएगी, वो ऑब्जेक्टिव ही फुलफिल नहीं हो पाएगा जिसके लिए इनको तैयार किया जा रहा है। अच्छा, ना केवल during their training, even during their duties as well. आप देखिए <clears throat> उनकी ड्यूटीज भी ऐसी होती हैं, उनका जो नेचर ऑफ जॉब है इन आर्म फोर्सेस का, वो बहुत डिसिप्लिन रिक्वायर्ड है वहाँ, कि कहीं पहरे पे खड़ा कर दिया, देखना कोई इधर से ना जाने पाए।
अब आप कहिए no I have a right to move anywhere in India, ठीक है मैं तो घूम के आऊँगा, तो वो ड्यूटी ही पूरी नहीं हो पाएगी। तो आर्टिकल 33 केवल ये कहता है कि साहब पार्लियामेंट इन आर्म फोर्सेस के मेंबर्स के फंडामेंटल राइट्स को निरस्त करती है, मतलब during their training, during their duties they can not claim for their fundamental rights. अपनी निजी जिंदगी में करें, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अपनी ड्यूटीज और ट्रेनिंग के दौरान वो अपने मौलिक अधिकारों की डिमांड नहीं कर सकते। क्लियर? ओके, तो आर्टिकल 34 क्या कहता है वो भी लिख लीजिए। आर्टिकल 34 कहता है, लिख लीजिए, all fundamental rights will be suspended, all fundamental rights will be suspended when martial law will declared. All fundamental rights will be suspended when martial law will declared. सभी मौलिक अधिकार निरस्त हो जाएँगे जब सैन्य शासन की घोषणा होगी। सभी मौलिक अधिकार निरस्त हो जाएँगे जब सैन्य शासन की घोषणा होगी। All fundamental rights will be suspended when martial law will declared. Martial law will declared. सभी मौलिक अधिकार निरस्त हो जाएँगे जब सैन्य शासन की घोषणा होगी। अब ये क्या है, सैन्य शासन क्या होता है? अब देखिए, आपने पढ़ा है कि state has three parts, legislature, executive and judiciary. अब कभी देश के सामने मुश्किल हालात आ जाएँ तो क्या होगा कि सेना इन तीनों को टेक ओवर कर लेगी। सेना तीनों को टेक ओवर कर लेगी, कानून भी सेना बनाएगी, लागू भी सेना करेगी और सैन्य अदालतों में ही न्याय भी, जस्टिस भी सैन्य अदालतों में ही होगा। तो ऐसे में चीजें क्या होती हैं कि ये तब होगा जब मुश्किल हालात आ जाए, ठीक है। तो ऐसे में सारे ये सिविल कोर्ट वगैरह सब सस्पेंड। फॉर्चुनेटली अभी तक हमारे देश में ऐसा नहीं हुआ, कभी भी सैन्य शासन नहीं लगा है। तो exactly we have no idea कि अगर कभी ऐसा हो गया तो होगा क्या एग्जैक्टली। बट आर्टिकल 34 ये कल्पना करता है कि अगर कभी ऐसा हुआ तो सेना इन तीनों को टेक ओवर कर लेगी, ये सारे अधिकार, आपके मौलिक अधिकार सस्पेंड हो जाएँगे। अब इसको बस ऐसे समझिए, मान लीजिए दिल्ली है, दिल्ली को चाइना की फोर्स ने घेर लिया चारों तरफ से, तो अब ये दिल्ली पुलिस फोर्स के बस का है उसको टैकल करना, सेना आएगी और सेना आएगी तो अपने तरीके से काम करेगी, वो सब कुछ टेक ओवर कर लेगी, अपने हाथ में ले लेगी। अब आप अपना बैग पैक कीजिए कि नहीं मैं तो चला कुल्लू मनाली स्नोफॉल देखने, सेना कहेगी घर में बैठो, बम फॉल हो रहा है उधर, आपके no I have a right to move anywhere in this country, तो एक उड़ता हाथ कान के नीचे, नहीं तो आपको आपकी सुरक्षा के लिए जाने से रोका जा सकता, मतलब you can not claim for your fundamental right if there is a martial law. अगर सैन्य शासन लगा है तो आप अपने मौलिक अधिकारों की डिमांड नहीं कर सकते। सैन्य शासन लगेगा भी, लगेगा ही तब जब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, फिर सेना को सौंप दिया जाता है। फॉर्चुनेटली अभी तक हमारे देश में एक बार भी सैन्य शासन नहीं लगा। दिस इज द रीजन कि वी हैव नो आइडिया कि अगर कभी ऐसा हुआ तो एग्जैक्टली क्या होगा। लेकिन आर्टिकल 34 ये कल्पना करता है कि अगर ऐसा हुआ तो पहली चीज ये होगी कि आपके मौलिक अधिकार निरस्त हो जाएँगे। क्लियर है इतनी बात?
Okay, and the last one article 35, ये क्या कहता है लिख लीजिए। आर्टिकल 35 सेज, लिख लीजिए, only parliament has a right to suspend the fund, to change the fundamental right. Only parliament has a right to change the fundamental rights. मौलिक अधिकारों में के परिवर्तन का अधिकार केवल संसद को होगा। मौलिक अधिकारों के परिवर्तन का अधिकार केवल संसद को होगा। मौलिक अधिकारों में परिवर्तन का अधिकार केवल संसद को होगा। Only parliament can do this. ये भी सवाल पूछा गया, who can change the fundamental rights. मौलिक अधिकारों को कौन चेंज कर सकता है? केवल आ, क्या कहते हैं, संसद, और कोई नहीं। आप देखिए संसद को लगता है कि कोई अधिकार ऐसा है जो आ, देश के विकास में रुकावट पैदा कर रहा है, उसको हटा सकते हैं, जैसे राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया। उसको लगता है नहीं साहब ये बहुत जरूरी है तो उसको जोड़ भी सकती है, जैसे राइट टू एजुकेशन को जोड़ दिया। तो अगर फंडामेंटल राइट में किसी तरीके के चेंजेस करने हैं तो only parliament can do this. Clear है? ओके, क्या पूछ रही है आकांक्षा जी? आकांक्षा, जब भी सैन्य शासन लगेगा तो ये जो फंडामेंटल राइट आपने पढ़े, we can not claim for them, हम उनकी उनकी डिमांड नहीं कर सकते, क्योंकि ये माना जाएगा कि सैन्य शासन लगा ही है तब जब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है। अब मान लीजिए चाइना ने, मैंने एग्जांपल दिया आपको कि चाइना ने अगर हमें घेर रखा है तो फर्स्ट प्रायोरिटी है कि उनको टैकल करें, आपके फंडामेंटल राइट बाद में इंजॉय होंगे, पहले वो दुश्मन को टैकल करें। मैं एक एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूं। तो सेना will decide, ठीक है, force will decide what to do. तो रूल्स एंड रेगुलेशंस भी वही बनाएँगे, एग्जीक्यूट भी वही कराएँगे, और अगर किसी तरीके का कोई डिस्प्यूट है तो जजमेंट्स भी उन्हीं सैन्य अदालतों में ही होगा। इसी को मार्शल लॉ कहते हैं, सेना का शासन कहते हैं। फॉर्चुनेटली अभी तक हमारे देश में कभी ऐसा नहीं हुआ है, हमको इसलिए कोई आइडिया भी नहीं कि एग्जैक्टली अगर कभी ऐसा हुआ तो होगा क्या। लेकिन मैं आर्टिकल 34 की बात बता रहा हूं कि वो ये कल्पना करता है कि अगर कभी ऐसा हुआ, क्योंकि ऐसा होगा तब जब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल होगी, तो ऐसा होगा तो आपके मौलिक अधिकार सस्पेंड हो जाएँगे। ये केवल यही बात कह रहा है। और अच्छा, आशुतोष कह रहे हैं आर्टिकल 35 फिर से समझा दीजिए। आर्टिकल 35 क्या कहता है आशुतोष, कि अगर मौलिक अधिकारों में कुछ भी चेंज करना हो तो कौन कर सकता है? केवल संसद कर सकती। आर्टिकल 35 केवल यही इंफॉर्म करता है कि only parliament has a right to change the fundamental rights. मौलिक अधिकारों में परिवर्तन करने का अधिकार केवल संसद को होगा, कोई अथॉरिटी और नहीं है जो मौलिक अधिकारों में चेंज कर सकती, केवल संसद ऐसा कर सकती है। मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया कि संपत्ति के अधिकार को निकाल दिया, ये एक तरीके का चेंज था। उसने शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया इक्कीस ए के तहत, तो ये भी एक चेंज था। ये कौन कर सकता है? केवल संसद। आर्टिकल 35 केवल यही बात कहता है।
ओके, क्लियर? तो ये थे आपके पार्ट थ्री के आर्टिकल्स। अच्छा, एक सब, एक और आपसे जो सवाल पूछा जाता है अक्सर कि which fundamental rights are available for Indian citizens only, which one is available for foreigners as well, which one is available for both. मतलब कौन सा अधिकार है जो केवल नागरिकों, भारतीय नागरिकों को प्राप्त है, कौन सा विदेशियों को प्राप्त है, कौन सा दोनों को प्राप्त है। इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं आपके सामने, बड़े कंफ्यूजन होते हैं आपको। तो आप वो वाले लिख लीजिए जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। ठीक है, भारतीय नागरिकों को तो ये सारे ही प्राप्त हैं, लेकिन अभी आप जो लिखेंगे वो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है, वो विदेशियों को प्राप्त नहीं है। और इनके अलावा जो बचते हैं वो भारतीयों के साथ साथ विदेशियों को भी प्राप्त है। तो लिख लीजिए कौन कौन से हैं, लिख लीजिए आर्टिकल 15, आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30, यानी आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30। ये वो पाँच आर्टिकल्स हैं, पाँच अधिकार हैं जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं। 15 क्या कहता था? पब्लिक प्लेसेस पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, केवल भारतीयों के साथ, विदेशी को मना कर सकते हैं, भाई तू नहीं आएगा इधर। ठीक। आर्टिकल 16 सरकारी नौकरियों में कोई विभेद नहीं होगा, केवल भारतीयों के साथ, विदेशियों को तो मौका भी नहीं देते। Article 19 freedom of speech and expression, मतलब वो छह अधिकार आपको याद होंगे, वो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है, specially freedom of speech and expression. ठीक है, हम हमारे प्रधानमंत्री जी की तारीफ करें चाहे गाली दें, हमारी मर्जी, हमारे प्रधानमंत्री हैं। कल को कोई पाकिस्तानी बोलेगा तो हम कहेंगे भाई तू तो जकारे लगा। ठीक है, तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, कोई पाकिस्तानी हमारे राहुल गांधी को पप्पू कहेगा तो हमको बुरा लगेगा, वो हम कहेंगे, तुम नहीं, तुम तो यही कहो श्री राहुल गांधी जी महाराज। तो freedom of speech and expression जैसी आजादी वो केवल हमारे पास है, हम विदेशियों को नहीं देते। और 29, 30 अभी अभी आपने समझा माइनॉरिटीज को अवेलेबल है, ओनली फॉर इंडियन माइनॉरिटीज। अब कोई आके कहे भाई साहब क्यूबा के केवल हम दो ही लोग रहते हैं इंडिया में, अब क्यों रहते हो, घर जाओ। तो basically this right is given to only, uh, Indian citizens. ये जो अधिकार है ये केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है, और इनके अलावा जितने भी फंडामेंटल राइट्स आपने पढ़े हैं वो सारे के सारे भारतीयों को तो प्राप्त है ही हैं, साथ ही साथ विदेशियों को भी प्राप्त है। तो इतनी कहानी समझने में कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है। ये फंडामेंटल राइट्स थे आपके, वो सारे कंप्लीट हो गए। अब आपका काम क्या है, previous year paper, current affairs जरूर ध्यान में रखिए। तो ये मैंने अपनी तरफ से लगभग चीजों को बता दिया है। अब अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो अलग-अलग एंगल से क्वेश्चंस पूछे गए, जरूर सॉल्व कीजिए। अगर कहीं कोई दिक्कत होती है तो अगली क्लास में हम डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब आपका क्वेश्चन our शुरू हो गया। अब आप बताइए, अगर आपको ओवरऑल अभी तक जितनी चीजें पढ़ी हैं उसमें कहीं कोई दिक्कत है तो उस पर भी बात कर लेते हैं आपसे। जी, कुछ क्वेश्चन पूछ रहे थे सब लोग, शिवम कुछ क्वेश्चन पूछ रहे थे, पूरी कहानी क्लियर है, वेरी गुड।
शिवम, आप कुछ क्वेश्चन पूछ रहे थे, प्रिवेंटिव डिटेंशन पूछ रहे थे आप। प्रिवेंटिव डिटेंशन मतलब आर्टिकल 22, ठीक है, एक लाइन में समझिए, वो अगर आपको अरेस्ट किया गया है तो आ, शक के बिना पर, तो ऐसे में आपके पास क्या अधिकार हैं, प्रिवेंटिव डिटेंशन उसी को कहते हैं। तो आर्टिकल 22 is preventive detention. अच्छा, रितिका कुछ पूछ रही हैं, सर अगर किसी रिलीजियस अफेयर्स के चलते किसी सिटीजन को नुकसान है तो उसके रोका जा सकता है या बाय गवर्नमेंट लाइक मुहर्रम? देखिए Ritika, Muharram is not mention in Sharia और कुरान। मुहर्रम एक रिचुअल है, वो सेलिब्रेट करते हैं, जैसे आप दिवाली में पटाखे, तो दिवाली में पटाखे आप वो कर रहे हैं तो आ, ये कोई रिलीजियस चीजें नहीं है, तो जरूर इन सारी चीजों पे पब्लिक इंटरेस्ट पे रोक लगाई जा सकती है। ठीक है, अगर आप ये सवाल पूछते हैं, और कई बार इसको डिसिप्लिन किया भी जाता है, रोक लगती भी है कई बार, अगर सिचुएशन कहीं कुछ टेंशनफुल है तो वहाँ रोक लगती भी है, तो ये सारी चीजें की जा सकती हैं। यस ऑफ कोर्स। देखिए, जो रिलीजियस एक्ट का फ्रीडम, रिलीजियस अफेयर के फ्रीडम की कहने की बात है, वो ऐसी चीजें जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, आप स्कूल कॉलेजेस खुलवा रहे हैं, आप कुछ ऐसा मतलब कुछ प्रोग्रेसिव काम कर रहे हैं, ठीक है, आप अपने धर्म के नाम पर कीजिए, लेकिन वो प्रोग्रेसिव काम है, उससे लोगों का भला हो रहा है, ठीक है, सरकार कहता है very good, you are free to do that. अगर उससे नुकसान हो रहा है तो सरकार उसमें नियंत्रण कर सकती है। Okay, Akanksha says you are studying this subject for the first time. कोई बात नहीं आकांक्षा, आपको चीजें समझ में आ रही हैं, वैसे भी फर्स्ट टाइम लास्ट होता है, तो खूब एंजॉय कीजिए इसको, खूब अच्छे से समझ लीजिए कि बात केवल सब्जेक्ट की नहीं है, बात ये हमारे आपके अधिकारों की है। तो ये, ये जो सारा जो जीएस के में आप पढ़ते हैं ना, ये आपकी समझ बढ़ा देता है, आपकी पर्सनैलिटी निखर जाती है, आपकी बातों में ग्रेविटी आ जाती है। तो टेक ऑल सब्जेक्ट सीरियसली, ठीक है, बहुत मजेदार भी आपके अपने अधिकारों से आपको रूबरू करा रही है। कोई बात नहीं आकांक्षा, अभी क्वेश्चन आपके डेविएट नहीं हो पा रहे, कोई बात नहीं, प्रीवियस ईयर पेपर जरूर सॉल्व कीजिए। प्रीवियस ईयर पेपर मैं बार बार इसलिए कहता हूं क्योंकि आप उन शेप में अपनी प्रैक्टिसेस करें जैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी होगी और आपकी नॉलेज को भी एक शार्पन, शार्पनेस मिलेगी। तो प्रीवियस ईयर पेपर आप कंसीडर कीजिए, क्वेश्चंस भी आपके पास होंगे, ठीक है, तो आपको अच्छा भी लगेगा।
अच्छा, ऐसा लगता है मेरे से पढ़ते टाइम जैसे किसी लॉयर से पढ़ रहे हैं। ओके, चलिए क्या कहूं, thank you. Elvin क्या पूछ रहे हैं, in case one religion prayers disturbs other religion freedom of prayer by sound और something, it is violation of. अब देखिए एल्विन, बिल्कुल ये होता ही है। आप देखिए कई सारी जगहों पे, जैसे खास करके जैसे हॉस्पिटल हैं, स्कूल कॉलेजेस हैं, वहां वो माइक चाहे वो मस्जिदों पे हो या मंदिरों पे है, वो उतार दिए जाते हैं। लेकिन चूंकि रिलीजियस मैटर बड़े सेंसिटिव है, ये बड़े म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ होने चाहिए, तो डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, यस ऑफ कोर्स उस पर बात की जा सकती है, ठीक है। और कई सारी, जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि हॉस्पिटल्स वगैरह के पास है, वहां ये माइक उतार ही दिए जाते हैं क्योंकि ऑपरेशन वगैरह हो रहा है, पेशेंट पता चला हार्ट का ऑपरेशन कराया, अचानक से अल्लाह आवाज आई या जय श्री राम कुछ आया तो सीधा राम जी के पास, तो रोका जा सकता है ऐसे। वैसे भी चीजें, लेकिन चूंकि क्या होता है रिलीजियस मैटर में बड़ी आस्थाएं जुड़ी होती हैं लोगों की, तो ये अगर ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। कानून का भी वॉलेशन है, आप देखिए रात बहुत ज्यादा एक पर्टिकुलर डेसिबल से ज्यादा आवाज नहीं कर सकते, लेकिन सवाल ये है कि उस पर रोक लगेगा कौन, क्योंकि वो रिलीजियस मैटर है, और फिर वो पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो जाती है। इसको अगर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से सॉल्व किया जाए तो बिल्कुल किया जा सकता है। अगर आप पूछ रहे हैं कि क्या ये लॉ का वॉलेशन है, यस ये है। शिवम, अच्छा सर तो जज है हमारे लिए। अरे नहीं शिवम, देखिए बेसिकली क्या है कि मेरे पास इन विषयों की जो समझ है, मैंने अपने काम करते हुए, मुझे सरकार के साथ काम करना होता है तो मेरे पास अनुभव है इनका क्या प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है। मैं आपको पढ़ाते वक्त भी कई बार मुझे भी लगता है ये सारी चीजें बाहर नहीं हो रही, लेकिन मेरा काम है कि मैं आपको वो सारी चीजें बताऊं जो न केवल आपकी एक नागरिक के रूप में समझ बढ़ाए, आपके एग्जाम में जो मदद करे वो तो करे ही, एक नागरिक के रूप में भी आप समझ बढ़ाए। जब आप चीजों को समझ के कोई काम करते हैं तो उसका प्रभाव बहुत ज्यादा होता है। किसी एक पक्ष में बात करना तो बड़ा आसान होता है हमेशा, ठीक है, बहुत मुश्किल होता है जब आप चीजों के अगेंस्ट बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी देखिए हैदराबाद रेप केस में एक एनकाउंटर हो गया, पूरा देश सेलिब्रेट हो रहा है, कर रहा है उसको, ठीक है, जो भी इस तरीके की अपराध करते हैं उनके लिए किसी तरीके की कोई माफी नहीं होनी चाहिए, कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए। लेकिन साइमल्टेनियसली, साइमल्टेनियसली ये बहुत जरूरी है कि हम, ये कितना अनफॉर्चुनेट है कि एनकाउंटर को सेलिब्रेट कर रहा है देश, इसका मतलब कि हमारी कानून व्यवस्था पे ये तमाचे हैं, ये सारा कुछ कि लोग उसको प्रेज कर रहे हैं, इसका मतलब ये कानून व्यवस्था हमारी लचर है और कोई विकल्प नहीं बचा। तो ये, ये सेलिब्रेशन अ, उसके मारे जाने से ज्यादा सेलिब्रेशन है कि हम अपने कानून व्यवस्था को स्ट्रांग करने के लिए आवाज उठाते। तो इसको बड़ी जिम्मेदारी से करने की जरूरत है, और ये जिम्मेदारी आती है तब जब आप चीजों को समझते हैं। तो एज इट इज जब आप समझे, क्योंकि हम सब लोग एक समाज है तो हमारी जिम्मेदारी वैसी होती है। ये सारे विषय उन्हीं जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनको समझने के लिए ही मदद करती है, क्योंकि हमारी प्रॉब्लम तो हम ठीक कर सकते हैं, अगर समाज की प्रॉब्लम है तो समाज ही ठीक करेगा, और समाज में जागरूकता के बगैर ऐसा हो नहीं सकता, और नागरिक के हैसियत से हमको जागरूक होना चाहिए। तो इन विषयों को जो जैसा है उसको वैसा समझ लेना ये एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है। अनफॉर्चुनेटली मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन ऐसा नहीं कर रही है और तमाम सारी समस्याएं हमारे सामने आती हैं। तो मेरी कोशिश है कि आपको वो समझ मिल सके। ठीक है, आप लोग भी बहुत अच्छा पढ़ते हैं, चीजें हैं बहुत अच्छी हैं। चलिए खैर, और कोई क्वेश्चन आपके? अ, शिवम पूछ रहे हैं मुझसे कोई भी टॉपिक समझ, समझे बिना याद नहीं हो पाता। ये तो अच्छी चीज है शिवम, समझने के बाद ये मेरे ख्याल से सभी की दिक्कत होगी, जब समझेंगे नहीं तो याद कैसे करेंगे। समझने के बाद क्लैरिटी आ जाती है। और वैसे भी जिस तरीके के क्वेश्चंस अब आ रहे हैं आपके सामने, उनके आंसर्स रट के दे पाना इज नॉट पॉसिबल। तो what you need to do is first you have to understand what the what topic says. Topic कहता क्या है, आपको समझना बहुत जरूरी है। ओके रितिका, डाउट सेशन के लिए तो खैर मुझे बात करनी पड़ेगी कि मैनेजमेंट कैसे क्या प्रोग्राम करता है उसके लिए, लेकिन जो भी प्रीवियस ईयर पेपर्स के आपके डाउट आते हैं, हम क्लास में, हर क्लास में ये आखिर का 10 मिनट 15 मिनट आपके डाउट सेशन के लिए जरूर रखेंगे। और आप मुझे बता दिया कीजिएगा कि जब क्लास शुरू हो तो एक मैसेज डाल दीजिए, सर बहुत सारे डाउट हैं पूछना है, तो अकॉर्डिंगली हम टॉपिक खत्म करके, ताकि साथ ही साथ चलते हैं सेशन वगैरह। तो आ, कई सारी चीजों पर डिपेंड करता है कि उनकी क्लासेस शेड्यूल कैसे क्या है, वो वक्त मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा। तो हम अपनी हर क्लास में एक छोटा सा डाउट सेशन रख लिया करेंगे लास्ट में। शुरुआत में आप पहले टॉपिक कवर कर लीजिए और उसके बाद वो टॉपिक या उसके पहले के जो भी टॉपिक हो आप डाउट वो पूछते चलिए। ठीक है, हाँ, thank you Shivam जी। शिवम, मैं कोशिश कर रहा हूं कि क्लासेस में एटलीस्ट आपकी 2 क्लासेस लग जाए। आज ही था कि शायद, आ, आ, दूसरा 2 बजे से 2 बजे तक आपकी क्लासेस हो पाती, लेकिन वो नहीं हो पाया। कोई नहीं, इसको हम जल्दी ही करेंगे। अ, थोड़ा सा कुछ शेड्यूल है ऐसा, लेकिन उसको जल्दी ही मैनेज कर लेंगे। और कहीं कोई दिक्कत आपको किसी भी तरीके की? अरे इतने सारे लोग लाइव हैं, देखिए आपके पास डाउट नहीं मतलब टीचर अच्छा है। और कहीं कोई आपकी तैयारी में रिगार्डिंग कुछ प्रॉब्लम हो रही हो आपको?
ओके, तो फिर सायोनारा कर लें। <laughs> Thank you Akanksha. Okay okay, चलिए आप लोग चीजों को प्रैक्टिस करते रहिए। आप जुड़े हैं, आप में से बहुत सारे लोग जुड़े भी हैं मेरे से, फेसबुक से जुड़े हुए हैं, चीजें जुड़िए वहां से, कोई डाउट हो आप मुझे मैसेज कीजिए, मेरे नंबर हैं आपके पास, ठीक है। आप लोगों का शायद व्हाट्सएप ग्रुप भी है कोई, तो आप लोग उससे जुड़िए, इन सब चीजों का इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। अपने डाउट्स पे काम कीजिए। सभी टीचर्स से जो भी टॉपिक आप पढ़ते हैं तो जरूर कोशिश कीजिए कि आपके डाउट्स क्लियर हो जाएं, क्योंकि जितने, I repeat, ये मैं कहता ही रहूंगा जब तक आऊंगा कि जितने कम डाउट्स के साथ आप अपने एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे, आपके सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी उतनी बढ़ जाएगी। ये कोई बहुत ऐसा रॉकेट साइंस नहीं पूछा था किसी भी एग्जाम में। अगर आप थोड़ी सी स्ट्रैटेजी बना के तैयारी करेंगे, यकीन मानिए सिलेक्शन जिसके लिए मुश्किल होगा होगा, आपके लिए नहीं है, ठीक है। तो इन चीजों का ख्याल रखिए। चलिए फिर आ, मिलते हैं आपसे। Okay okay Akanksha, yes tell me. Ji class का कोई ग्रुप है शायद आपका, तो यहां कैसे जुड़ेंगे, कैसे जुड़ेंगे? आ, भाई आप में से कोई ग्रुप एडमिन हो तो आपके साथी लोग हैं, इनको जोड़िए प्लीज, ठीक है। मेरा नंबर तो आपके पास है ही है, मैं फिर से एक बार अपना नंबर बता देता हूं, ठीक है, triple nine zero five zero triple eight four. तो आप यहाँ आप मेरे से पूछ सकते हैं। थोड़ा सा चूंकि शेड्यूल ऐसा रहता है कि मुझे जवाब देने में कई बार लेट हो जाता है, आप मुझे आज आ, कोई डाउट पूछा हो सकता है, मैं कल परसों रिप्लाई करूं, करूंगा जरूर। तो आप मेरे से पूछ लिया कीजिए। फेसबुक पे जुड़ जाइए, तमाम सारे अपडेट वहां से आपको मिलते रहते हैं, क्लासेस के तमाम सारे हम अपने चैनल पर बहुत सारी चीजों को डिस्कस करते हैं, तो आपको बहुत मदद मिल जाएगी। तो इन सारा जो टेक्नोलॉजी है अपने एंटरटेनमेंट के लिए आप इस्तेमाल करते हैं, इन सारी चीजों के लिए भी थोड़ा वक्त दीजिए ताकि एक, एक आपका एक सर्टेन सक्सेस आपको मिल सके। तो जरूर आप इन सब चीजों का फायदा इस तरीके से उठाइए। मेरे पास कुछ ग्रुप है यहाँ, ठीक है, यहाँ ये शिवम एक नंबर दे रहे हैं, शायद वो ग्रुप एडमिन है क्या है, एक नंबर उन वो दे रहे हैं, मैं लिख दे रहा हूं, वो जोड़ देंगे आपको, eight three eight three eight four, eight three eight three eight four, eight four five six six eight, five six six eight, ये नंबर है शायद जिससे आप ग्रुप में जुड़ सकते हैं।
अब मैं, मैंने भी आकांक्षा ग्रुप देखा नहीं कि उसमें क्या आता नहीं आता, लेकिन ये है कि आप लोगों के मैंने कई सारे डाउट्स होते हुए, मतलब एक कल ही मेरी नजर पड़ी थी तो कुछ सॉल्व हो रहा था, तो आप जुड़िए उससे। अगर यूजफुल नहीं है तो लेफ्ट का ऑप्शन तो हमेशा है, ठीक है। तो अगर काम की चीजें मिलती हैं तो इस्तेमाल कीजिए। ये, ये सारी चीजें मैं बस आपको इसलिए कह रहा हूं कि आप टच में रहिए और कोई बात नहीं है, ताकि आपके लिए कम से कम आप, आ, मतलब सब्जेक्ट की जानकारी ना होना वो हर्डल ना बने। तो इन सब चीजों का इस्तेमाल कीजिए और फिर आगे बढ़िए। तो चलिए आज फिर इतना ही करते हैं, अगली क्लास में फिर आपसे मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स आपसे डिस्कस करेंगे। ये इतना दो टॉपिक हमने कर लिया, प्रियम्बल और फंडामेंटल राइट्स। ये आप इंश्योर कीजिए कि आपको यहां से कोई डाउट नहीं है। तो चलिए मिलते हैं आपसे फिर, thank you.